Go live.
Exactly on time we are starting. Very sincere people.
तो आ चुके हैं हम लोग आपके बीचों बीच पढ़ाने FMT with the latest update concept and everything, latest vulgar jokes, latest mnemonics. क्या बात है, क्या बात है। Let's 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 wait for everyone, ठीक है, then we'll start. क्या बात है। सॉन्ग सुना दो, कौन सा सॉन्ग? विशाल निगम बताइए कौन सा सॉन्ग आपकी खिदमत में हाजिर हैं हम लोग दोबारा से।
Yes.
लास्ट ईयर के बाद शायद ये हमारा पहला लाइव है वैसे पढ़ाने के लिए ना।
Yes.
वाह, तो एक बार सारे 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 बोलेंगे क्या? I will pass, I will pass, no one can stop because I will pass, I will pass, I will pass. क्या बात है, चैट बॉक्स भर जाना चाहिए। 228 लोग आ चुके हैं। दिल का दरिया बह ही गया, ला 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 ला।
एक और best for video, but your channel and its question are just pure gold. I got 656 marks neet PG.
क्या बात है, neet पीजी का स्टूडेंट ने हमारे integrated learning चैनल को थैंक यू बोला है, उसके 556 मार्क्स आए हैं।
PG के
It's a proud moment for all of us और आपके लिए भी कि आप इस फैमिली का हिस्सा हैं। पढ़ाई लिखाई तो चलती रहती है, पर बकचोदी करके पढ़ के दिखाओ, है ना।
<laughs>
बकचोदी और पढ़ाई साथ में करके दिखाओ, तभी तो, तभी तो। क्या बात है, क्या बात है। चैंटिंग नहीं है भाई, कंसाइज क्लास है ये। चैंटिंग FMT की अलग से होगी, चैंटिंग अलग से होएगी, समझ गए। क्या बात है, 319 आर लाइव। अगले 2 मिनट और इंतजार, उसके बाद इंतजार खत्म। इंतजार कब तक हम करेंगे भला, तुमसे प्यार कब तक अब करेंगे भला।
हम कर
आ आ आ आ कबूतर आ आ आ आ कबूतर जा जा जा।
आ आता है जा होता है,
पहले प्यार की पहली चिट्ठी मुझको आके <laughs> कब
पर आजकल कबूतर नहीं होते, कबूतर सिर्फ हगने आते। कबूतर का काम है गाड़ी पे हगना, पॉटी करना पॉटी। और साले बीमारी भी करते हैं सिटिकोसिस, सिट सिट।
क्या बात है, सिटिक
तो बोलना मत, कबूतर करता है सिटिकोसिस। क्या कराता है? सिटी, सिट सिट।
सिटिकोसिस एक नंबर दिला दिया आपने इनको। अभी कितने के लिए पढ़ना है?
हाँ निमोनिया, मैं पढ़ाया था निमोनिया में।
149 ओनली। क्या बात है, क्या बात है।
वाह, 330 पीपल आर here. Paras <clears throat> वाह वाह,
एक मिनट के बाद हम करेंगे शुरू। विशाल को बड़ा गाना सुनना है। और भाई बताओ कौन सा गाना? लड़कियों की फरमाइश पे एक गाना प्रस्तुत किया जाएगा तत्कालीन प्रभाव से। क्या बात है, क्या बात है, जोश है, होश है,
जोश वालों को।
जोश है, जादू है, नशा है। यस, FMT के सिर्फ दो छोटे छोटे Classes होंगे, पूरे कॉन्सेप्चुअल, नेमोनिकल, हर चीज होगा उसमें, ठीक है। दो Classes में FMT खत्म, ठीक है।
यस, एंड कवर,
और 10 नंबर गारंटी है, इस कंटेंट में से 10 क्वेश्चन सॉल्व होंगे आपके कम से कम, ठीक है जी, समझ गए।
कवर 90% ऑफ द क्वेश्चंस, 90%, 90% ऑफ द क्वेश्चंस, 90%.
वेरी गुड इवनिंग। 350 लोग आ चुके हैं और 5 मिनट हो चुके हैं हमें आए हुए।
400 हो गए, 400 are going to cross very soon and yes, it's going to be,
very good, क्या बात है। तो अभी हम स्टार्ट करेंगे FMT। Are we good to go? एक बार सब लोग लिखेंगे I will pass, I will pass, I will pass. Let me see the chat box full of this word that I will pass. Start करने से पहले कॉन्फिडेंस होना अत्यंत आवश्यक है, आवश्यक है, आवश्यक है।
yes,
जल्दी से, जल्दी से, जल्दी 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 चैट बॉक्स।
let's start.
क्या बात है, क्या बात है।
400 हो गए पारस, मुबारक हो।
मुबारक मुबारक मुबारक।
So let's start. I think let's start now.
I will pass, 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 I will pass.
Wow.
Sir आपने तो सारे एग्जाम क्लियर कर लिए, आपको बोलने की क्या जरूरत है आई विल पास?
But see,
क्या आप इनके लिए बोलते हो ना? यस, देखो सर भी,
see when, see when your कहते हैं ना parents, they are with you. Every exam you give is their exam also. So just like that, all your exams are my exam.
वाह
You pass, I pass. You fail, I fail. And no one want to fail. That's why 24 hours we are at your service. सबको पास कराना है.
क्या बात है, क्या बात है। That's good, that's good. So our first chapter, let's start with the first chapter, that is Indian legal system and court procedure. Indian legal system and court procedures, guys remember first topic is IPC. You all know IPC. IPC किसके लिए होती है? क्राइम और उसकी punishment. For crime and punishment IPC is used. And India में कितनी IPCs होती हैं? Can anyone tell me? Live आके आंसर भी देना है। Let's make this session interactive. कितनी IPCs होती है in total? Do you know कितनी IPCs होती है?
511 IPCs are there in total.
Yes.
So how many IPCs are there in India? 511 IPCs in total. ठीक है? Remember, very good. Next is CRPC. It is Criminal Procedure Code. Criminal Procedure Code is for investigation and judgment. कोई भी चीज की तहकीकात करते हैं, उस पे अपना जो फैसला सुनाते हैं उसको बोलते हैं CrPC. That comes under CrPC. और total number of CrPC India में कितनी है गाइस? 484। तो अगर क्वेश्चन आया इंडिया में कितनी सीआरपीसी हैं, तो याद रखना 484, 484। बहुत बढ़िया। अब मुझे कोई बताएगा कि ओरल बढ़िया है कि डॉक्यूमेंट्री? क्या इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 के अंदर ओरल ज्यादा बड़ा है कि डॉक्यूमेंट्री?
Oral, oral में ज़्यादा अच्छा लगता है।
क्या बात कर रहे हो?
हाँ, ओरल पता लगता है ना।
ओरल में ज्यादा मजा आता है, इसीलिए याद रखना ओरल, मुंह से बोला हुआ जो शब्द है उसकी ज्यादा वैल्यू है डॉक्यूमेंट से भी है।
Yes,
याद कर लेना, इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर ओरल वाले की ज्यादा वैल्यू है। क्या बात है, ये सब कर कुरा के आए हैं, फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट हैं।
oral is already oral,
और <laughs> उसके बाद बात करेंगे विटनेस की। Guys remember, most common witness, most common witness होता है आई विटनेस।
बिल्कुल, yes,
सबसे ज्यादा वो बकचोद लोग होते हैं जो रास्ते चलते कुछ नहीं देखा हो चाहे ना देखा हो, हाँ जी हमने देखा है, हाँ जी हमने देखा है, हाँ जी हमने देखा है।
eye witness, yes, eye witness,
तो that is why it is most common witness.
is
Done is eye witness, most common witness. Remember it is eye witness. Guys remember, hearsay witness, कानों से सुनाओ, hearsay witness not valid, ये वैलिड नहीं होता। पर एक केस ऐसा है जिसके अंदर ये वैलिड होता है, दैट इज डाइंग डिक्लेरेशन।
yes,
एक डाइंग डिपोजिशन होता है, other one is dying declaration. In India there is dying declaration.
yes,
Remember this, hearsay witness is only valid in dying declaration. बाकी कानों से सुनी हुई बात का कोई मोल नहीं है। It's only most common is hearsay. Most common is eyewitness. Most common is eyewitness. Remember expert witness. Who is expert witness? Can you tell me? Who is expert witness? Can you tell me expert witness कौन है? Who is expert witness? जल्दी से कोई आंसर देगा क्या? कोई आंसर देगा? तुम, तुम हो, तुम, हाँ तुम, जो तुम मुझे देख रहे हो या देख रही हो घूर घूर के।
<laughs> yes, तुम भी, तुम भी, तुम भी, तुम भी, all, all
कौन होता है? डॉक्टर साहब जिंदाबाद, डॉक्टर, क्या बात है। Expert witness in doctor, forensic expert, ये सारे एक्सपर्ट विटनेस होते हैं।
forensic expert, doctor, medicos,
और पता है इनको गवाही देने के पैसे भी मिलते हैं। क्या बात है।
money, money depend करता है,
और कौन देता है सर?
<laughs> ठीक है,
है ना? सो सिविल है, क्रिमिनल है, बोथ आर डिफरेंट.
ठीक है।
चलो
और ये किसके अंदर आता है? 45 Indian Evidence Act.
evidence Very
Remember, expert witness, that is highly educated doctor, comes under 45 Indian Evidence Act. Done है जी। Next is cognizable offence. Guys remember, cognizable offence वो ऑफेंस होते हैं जिसमें you can arrest a person without any warrant. तुम जुर्म करके दिखाओ, तुम्हें घर से उठा ले जाएँगे।
बिल्कुल बिना किसी
एक तो डोलियाँ भी उठा ले जाते थे घर से, गाना भी है, उसका ये मतलब नहीं है, वो तो शादी कर रहा ना, है ना। आप सुनो, चार आर आते हैं इसके अंदर, कितने? चार आर, फोर आर, रा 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 रा।
रा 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 पहला
Can you tell me the first R? First R, can you tell me the first R? क्या मुझे कोई बता सकता है?
ऑलमोस्ट 500 people are live.
क्या बात है, first R, Can you tell me?
500, wow, 500.
Yes, Sachin Dangi, you are absolutely correct. Can you tell me first R is rape,
Oh,
ragging,
very very bad.
rash and robbery.
Drive, rash driving, ये सारे काम मेरे ख्याल से एक सेलिब्रिटी करता है।
ठीक है, उस
एक भाई है, भाई बहुत बड़े भाई, नाम मत लो, वही तो कह रहा हूँ, तो हम नहीं, एक भाई है वो सब कुछ कर चुके हैं, रैश ड्राइविंग भी करते हैं और वो तो करते ही हैं, है ना।
<laughs> एक भाई साला भाई मैं केस कर देगा वो। क्या बात है। अगर रेप कर दिया तो there is a no need of warrant. किसी की रैगिंग ली कॉलेज में आपने, पकड़े जाते हो, नो नीड ऑफ वारंट। किसी के साथ बदतमीजी की, धक्का मुक्की करी, नो नीड ऑफ वारंट। किसी की चोरी कर ली, नो नीड ऑफ वारंट। ठीक है, उसके बाद डाउरी डेथ हो जाती है अगर दहेज के लेन देन में किसी को मार दे, that in that case also there is no need of warrant and you can arrest person. उसके बाद अगर किसी का पीछा करा, किसका पीछा सर आपने करा किसी का पीछा कभी?
नेवर नेवर
नेवर करा कभी? बता दो सच्ची में ना, ना पुलिस उठा के ले जाएगी आपको, है ना?
no, I just do talking, I don't do stalking.
क्या लड़कियाँ आपके पीछे आती है हमेशा? <laughs>
हो सकता है, हो सकता है, हो सकता
क्या I was stalked by all girls. हाँ वाह। अगर किसी का पीछा करा गौतम नगर में तो तब भी क्या होगा, पुलिस उठा के ले जाएगी।
है। यस,
अगर किसी को देखा सेक्स करते हुए,
ये तो हम रोज देखते हैं।
क्या बात कर, देखते हो
हाँ, जैसे डॉग्स हैं, dogs are having sex on the street, Gautam Nagar dogs are having sex 24 hours
हाँ, but Gautam Nagar dogs are having sex, क्या बात है, क्या बात है,
and we are watching them and we can not do anything. खुलेआम सड़क पे कर रहे हैं, मेन स्ट्रीट पे।
वाह वाह वाह। तो याद रखना, it comes under two C C R P C, two C CrPC. तो number 1, rape, ragging, rash, robbery, dowry death. किसी को देखना सेक्स करते हुए, किसी का पीछा करना, to follow someone, this all comes under cognizable offence. And other type of offence is non cognizable, जिसके अंदर आपको पहले समन आता है। मोस्टली ये सिविल केसेस होते हैं, जमीन जायदाद के जो केस होते हैं, इसमें आपको पहले समन आता है, वारंट आते हैं। तो will study about that also. Next topic is courts. कौन कौन से कोर्ट होते हैं? Guys, you all know Supreme Court, सबसे highest there is a Supreme Court, then High Court, then Session Court. Supreme, High, Session.
Yes.
Supreme Court, High Court, Session Court. Then there is an additional, additional Session Court. Then additional वाले का एक assistant है, that is assistant session court. तो remember number 1 Supreme Court, number 2 High Court, number 3 Session Court, number 4 additional session court and number 5 is assistant session court.
Wow.
इसमें से guys remember this fifth one, assistant session court, it can give you imprisonment up to 10 years. And all of these सबके अंदर unlimited fine,
Yes.
unlimited fine. और इन चार के अंदर Supreme Court, High Court, Session Court, additional session court के अंदर अनलिमिटेड इम्प्रिजनमेंट, मतलब लाइफ डेथ सेंटेंस दे दो या फुल लाइफ टाइम जेल कर दो इनको।
Yes. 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 चलो हाँ एक क्वेश्चन, who can pardon even the death sentence?
हाँ यस, चलो question for you, who can pardon death sentence?
Supreme Court ने दिया। Yes. Commute. That is given by even Supreme Court. Mercy plea कहते हैं उसको, मर्सी प्लिया कौन कर सकता है?
Can you tell me who can pardon death sentence?
Who can? Very good.
Amnesty by president is the right answer by Dream Catcher.
President. Yes. Yes, very good. This was asked in the last year exam.
ठीक है, तो ये क्वेश्चन आ चुका है।
President, right? President, president, president.
Dent.
Ramnath Kovind is our president.
Ramnath Kovind is our president, that is आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, भरोसा तो रहा ही नहीं।
ये भी आ सकता है आजकल, कोई भरोसा नहीं है। Yes, yes. एंड ये भी कि in a single day India vaccine 2.5 crore on Modi ji birthday, that can also be asked. आ सकता है क्वेश्चन।
<laughs> You are absolutely correct, absolutely correct.
और क्या? What are the number of doses given on Modi ji's birthday? Question आ सकता है।
<laughs> They all are correct. See, they all know the answers.
All are correct.
Very good. Nice.
508.
Wow. Clapping, clapping.
Wow, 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 Paras, very good.
Now, now, now we'll study about police and magistrate inquest.
Yes.
The inquest is investigation of cause of death.
Yes.
Cause of death क्या था, उसकी तहकीकात करने के लिए there is a inquest.
Yes. Cause of death.
ठीक है, ठीक है।
COD is cause of death.
तो number 1 is police inquest, second one is magistrate. एक बेटर क्या है, Can you tell me what is better?
So what is better? Hmm. What Is better? Police और मजिस्ट्रेट, तुझे क्या लगता है?
I think जो ज्यादा इंसाफ करता है वो मजिस्ट्रेट।
मुझे लगता है नहीं, जो एसीपी प्रद्युमन करता है वो बेस्ट है। कुछ तो गड़बड़ है, that is the best inquest.
<laughs> तो गड़बड़।
और वो आ, क्या डॉक्टर सांखुला वो चक के बता, so that is much better. Okay चलो continue.
क्या बात है, क्या बात है।
Okay yes yes,
अब सुनो, police inquest comes under 174 CrPC.
O C R P, Good, very good.
Police inquest comes under 174 CrPC and magistrate comes under 176 CrPC.
Four six year.
Very very good.
तो नाम में देखो चौका छक्का, छक्का बड़ा है ना, तो छक्का बड़ा हुआ ना।
चौका छक्का, क्या बात है, छक्का बड़ा है, इसीलिए याद रखना मजिस्ट्रेट वाला ज्यादा पावरफुल, बेटर मजिस्ट्रेट वाला।
<laughs> Yes
Minimum level of officer required for police inquest is a question.
Yes,
MCI का क्वेश्चन है, remember it is head constable.
Wow,
Head constable,
head constable,
head constable is a minimum. और ऊपर तो कहीं भी चले जाओ, एसीपी, डीएसपी, फलाना डिंगा, <laughs> ठीक है।
यस, वाह वाह, प्रद्युमन। <laughs> Okay
And inquest report which is prepared by this police officer is called panchnama.
पंच, Yes पंच,
ठीक है, this is called panchnama. अब याद रखना मजिस्ट्रेट वाला कब कब होता है, जब पुलिस कस्टडी के अंदर,
यस कस्टडी,
पुलिस कस्टडी के अंदर किसी की डेथ हुई तो मजिस्ट्रेट साहब आएँगे, उसमें पुलिस नहीं आएँगी।
डेथ और डेथ
है ना कि घर घर के बंदे इकट्ठे हो गए, ऐसा नहीं होएगा। ठीक है, सही बात है, सही बात है।
भाई पुलिस पुलिस की कैसे जाँच कर लेगी, है ना? जैसे हाँ बिल्कुल, Yes yes.
We need superior power, that is magistrate.
अब पारस कोई गलती करेगा उसकी जाँच मैं नहीं कर सकता क्योंकि मैं करूँगा तो बायस है।
Police <laughs>
Very good very Good.
correct correct. Police custody. Next one is firing, other one is interrogation.
Firing, there all death है ना, फायरिंग। ऐसी क्या जाँच करी, बात करी कि मर गया बंदा।
ठीक है, अगर पुलिस की इंटेरोगेशन में भी आदमी मरता है तो मजिस्ट्रेट साहब आएँगे इंक्वेस्ट के लिए।
हम्म, यस Yes
Other one is dowry death. Other one is dowry death. Guys, remember exhumation. What is exhumation?
Yes, ये दिख रहा है
What is exhumation?
जो एक्स करती थी, खोद खोद के निकालती थी।
क्या बात है। तो <clears throat> खोदना और नहीं, खोदना और चोना हम कभी भी <laughs> डिगिंग ऑफ डेड बॉडी।
एक्स हर चीज डिग, डिगिंग, हाँ यस
ये आदमी क्या कर रहा है? खोद रहा है, और तुम क्या करते हो?
ये भी खोदते हैं।
<laughs> तो याद रखना, इस पे क्वेश्चन आया था, इस पे क्वेश्चन आया था, मैं बताता हूं आपको। द क्वेश्चन वाज आस्क्ड कि हम एक्सह्यूमेशन कितने सालों तक कर सकते हैं।
Yes, what years,
Can you answer me? 2 year,
10 year,
10 year, Twenty year life time. Can you tell me the answer? Can you tell me the answer?
They are giving the answer. They
Answer, anyone giving the answer? Exhumation का डेड बॉडी।
खुदाई, खुदाई कब तक कर सकते हैं? कब तक खुदाई कर सकते हैं?
<laughs> क्या बात है।
खुदाई जिंदगी भर, जब तक है जिंदा,
चार दिना दा प्यार ओ रब्बा बड़ी लंबी खुखू खुदाई खुदाई <laughs> खोज सकते हैं।
जब तक है रॉड खोद सकते हैं।
तो correct answer is life time. MCI का क्वेश्चन है। डिगिंग ऑफ डेड बॉडी, आपने बॉडी दबा दी, आपको अगर फिर भी कोई डाउट है कि हम खुदाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, तो मजिस्ट्रेट साहब को बुला करके आप खुदाई कभी भी करके उसको चेक करा सकते हो कि डेड बॉडी के अंदर अगर कोई आपको फाइंडिंग्स नजर आती है कि नहीं आती है। डन हो गई बात, आगे बढ़े। Very very good, very very good. Next is court procedure.
Yes,
Next is court procedure. Summon is also known as, summon का दूसरा नाम बोलो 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 बोलो। समन का दूसरा नाम है सब पीना।
सब पीना
<laughs> सब पीना। अभी जिंदा हूं तो पी लेने दो, पी लेने दो, बरी बरसात में जी लेने दो।
पी भरी बरस। वाह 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 वाह।
ओ क्या बात है। Subpoena means you are under penalty.
Yes.
तुमने कोई जुर्म कर दिया है, अब तुम्हें पेशी पे जाना है।
अच्छा, अगर पापा बुलाएं शाम को, इज इट सब पीना?
<laughs> बताओ, पापा ने बुलाया तो क्या होगा?
अगर पापा ने बुलाया शाम को आ जाना, तो इज इट सब पीना?
जल्दी से बता दो, जल्दी बताओ। सर क्या आप अपने एक्सपीरियंस पूछते रहते हैं यार, मतलब।
नहीं, पापा बुला रहे हैं तो मना कर सकते हैं क्या? हाँ, can we refuse?
सही बात है, सही बात, ठीक है।
Can we refuse? चल
अब अगर तुमने, कोर्ट ने तुम्हें बुलाया and you refused, that is punishable, that is punishable.
हम्म, पानी
तो दो तरीके के केसेस होते हैं। Number one is civil case, number two is criminal case. Guys remember, civil case के अंदर वारंट आएगा, अगर समन को रिफ्यूज करा तो समन के बाद वारंट आएगा, ठीक है, समन के बाद वारंट आएगा और क्या लगेगा, फाइन लगेगा आपको। तो सिविल केस का कवर हो गया, वारंट एंड फाइन। क्रिमिनल के अंदर सुनना, वारंट भी आएगा, फाइन भी आएगा और जेल भी होएगी, तो मार ली जाएगी।
मार दी जाएगी।
अगर क्रिमिनल केस वाले समन को हल्के में लिया तो तुम्हारी मार ली जाएगी भाई। तो इससे हमें यह पता चलता है कि प्रायोरिटी किसको देंगे। तो guys can you answer me कि क्रिमिनल कोर्ट और सिविल कोर्ट में से आप किसको प्रेफरेंस दोगे?
इसमें एक और दो, इसमें एक दो तीन तीन चीजें हैं। अब बताओ क्रिमिनल या सिविल कोर्ट में से which court you will take seriously? ऐसा इसका ये मतलब तो नहीं आता दूसरे वाले को चूतिया समझ लो और बिल्कुल <laughs> जल्दी से बता दो,
नहीं, नहीं, ऐसा नहीं। और अगर वाइफ, वाइफ बुला रही हो
जल्दी से। अब जिसकी हो ना तो, अब आपकी है ही नहीं तो।
वो फिर यही है, कोर्ट ही जाएगा, कोर्ट जाएगा, कोर्ट जाएगा।
<laughs> क्रिमिनल कोर्ट, क्रिमिनल कोर्ट, क्या बात है, क्रिमिनल कोर्ट, ठीक है। तो क्रिमिनल कोर्ट को पहले प्रेफरेंस देनी हो क्योंकि इसमें ज्यादा बजाई जाती है, समझ में आ गई। फिर हायर कोर्ट की lower court, higher court lower court का मतलब क्या है कि supreme court, high court, additional court, additional session, assistant, सारे कोर्ट है ना, उसमें से हायर कोर्ट को प्रेफरेंस देनी है, तो higher court, ठीक है।
So give preference to high,
उसके बाद, ठीक है, अब इक्वल स्टेटस, अब कंडीशन सुनना, you are getting summon from both equal courts, बता दो both session court.
both, both session courts,
For example तुम्हें सम्मन आया सेशन कोर्ट में से, ठीक है, दूसरा भी सेशन कोर्ट में से आया, अब तुम मुझे ये बता दो तुम प्रेफरेंस किसको दोगे?
higher नहीं, दोनों इक्वल है।
किसको? दोनों इक्वल है, दोनों इक्वल हैं, दोनों कोर्ट इक्वल हैं, बता दो प्रेफरेंस किसको दोगे?
ये मत कहना जो घर के पास पड़े।
वे- <laughs> ऐसा नहीं घर के पास होगा उसको प्रेफरेंस दोगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
<laughs> वन नियर the house. Yes, ये आंसर है, वेरी गुड।
जो पहले आया, come first come serve, and the पहला Virendra Kumar पहला सही जवाब, ठीक है।
Virendra Kumar give the answer. Virendra,
क्या है?
yes,
Attend the first one
received,
received, ठीक है जी। और ये नहीं करना कि पहले जिसने आया उसके यहाँ चले गए और दूसरे वाले को अता पता नहीं है कि भाई आया क्यों नहीं। पहले वाले के पास जाना है, दूसरे वाले को you have, you have to tell why I am not coming.
yes,
समझ में आ गई? तो याद रखना, पहले जिसका आया उसके पास जाना है और दूसरे वाले को बताना है कि क्यों नहीं आया। डन हो गई बात, आगे बढ़ते हैं। Conduct money, that is also known as diet money. Conduct money is also known as diet money. Guys remember, diet money, money paid to the witness towards the expenses in attending court.
yes,
आपने कोई केस लड़ा, आपका कोई केस था, उसके अंदर आपका जो विटनेस था, अगर वो कोर्ट तक जाता है आपके केस के सिलसिले में, तो उसको आपको कंडक्ट मनी पे करना पड़ेगा। तो इसका मतलब है same party will pay you the expenses.
yes,
अब एक्सपर्ट विटनेस है डॉक्टर, तो डॉक्टर को इस केस के अंदर जिस, जिस केस में किसी का कोई नहीं होता, उस केस में किसको कौन पे करता है? डॉक्टर को। उस केस में, जिस केस में जो विक्टिम था उसके पास कोई नहीं है केस लड़ने को, उस केस में सरकार उसको अपना देती है, वकील देती है। तो सरकार जब आपको आपका वकील देगी, तो जब आप वो डॉक्टर साहब को बुलाएँगी सरकार, ठीक है, तो डॉक्टर साहब को मनी कौन पे करेगा? गवर्नमेंट, ठीक है।
Okay, तो डॉक्टर साहब will be paid by government, ठीक है।
Yes.
Otherwise the same party who is calling you will pay your expenses, that is conduct money.
The money, yes.
Next one is oath.
Oath.
If you will ever refuse to take oath, अगर ओथ लेने से मना करते हो डॉक्टर साहब, it is punishable and it comes under IPC 178 IPC.
अब मान लो गर्लफ्रेंड कसम बोले, कसम खाओ कि तुम मेरे अलावा किसी और से बात नहीं करते,
अच्छा, गर्लफ्रेंड और टेस्टामोनियल कैपेसिटी ले ले आपकी और आपने मतलब झूठी कसम खा दी तो आपके तो सड़ जाएंगे अंदर।
तो मना कर सकते हैं। हाँ, तो मना कर सकते हैं बस।
क्या बात है भाई, मैं तो I can't refuse any girl, this is my like कमजोरी हो गई आज की डेट में, वीकनेस है।
<clears throat> तो रिफ्यूज कर सकते हैं। oh, oh, okay, very good, very
पता नहीं आपका पता नहीं कैसा दिल है, मुझे समझ नहीं आया किसी को मतलब शादी नहीं करी यार, क्या सर आप भी, ठीक है।
okay,
Refusal of taking oath comes under 178 IPC. Other one is perjury. तुमने कसम खाई और तुमने झूठ बोला, झूठे एविडेंस दिए, that is perjury. तो perjury means false evidence after taking oath. कसम खाने के बाद भी झूठे सबूत दिए, that is perjury. तो डेफिनेशन क्या है इसकी? 191 IPC. Definition is 191. Perjury की definition 191 and it is punishable under 193 IPC. So definition of perjury 191, punishment of PPP perjury 193.
yes, 93, yes,
Very good Pushpa Yadav, very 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 good.
yes, yes,
ठीक है. Next is exam. Oh sorry, <clears throat> let me add something.
yes.
This is MCI question. Remember, <clears throat> if your age is less than 12 years, then no need to take oath.
Wow, why, why?
बच्चे मन के सच्चे, सारी जग की आंखों के तारे, ये जो नन्हे फूल खिले भगवान को लगते प्यारे।
वाह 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 वाह। पर भगवान, पर आजकल के बच्चे हरामी
बड़े हरामी <coughs> वो जाते हैं, गंदे काम करते हैं, है ना।
जाते हैं, ओयो जाते हैं, बारह बारह साल। यस,
मतलब बच्चे करे तो वो गंदे, आप करो तो अच्छे, है ना।
तो भाई
क्या सही है, सही है भाई, सही है। Less than 12 years no oath is required. ठीक है जी। Let's go examination of witness. Can you tell me examination in chief is done by? Primarily the examination is always done by same side lawyer.
Guys, remember, primarily examination is done by same side lawyer. Then cross examination is by opposite side lawyer. Cross examination is by opposite side lawyer. Cross examination की खूबसूरती सुन लो. There is no time limit and leading question is asked. What is leading question? You have to answer only yes or no. In leading question, remember, you have to answer only yes or no. Yes or no. Yes or no.
If someone asks you, were you beaten by your wife yesterday?
I
So what we should say, yes or no?
yes.
Were you beaten yesterday by your wife?
<laughs>
Yes बोलना है, no?
क्या तुमने कल ली? <laughs> तो क्या बोलोगे?
नहीं, उसमें तो yes or no हो जाएगा ना।
तो जैसी बोले जवाब ना हो तो भाई बहुत दिक्कत है।
ऐसा इसका जवाब ना दे।
तो ऐसी ऐसी बात भी ऑपोजिट पार्टी का लॉयर कैन आस्क यू, जिसका आपके पास जवाब ना हो, फिर उसको काउंटर करने के लिए there is a re examination which is again done by same side lawyer.
Yes,
Guys remember, cross examination is done by opposite side lawyer. There is no time limit.
Yes,
सामने वाला आपकी जब तक उसका मन करेगा तब तक ले सकता है, है कि नहीं? और सिर्फ आपको ज-, आपको जवाब देना है बस हाँ कि ना, ठीक है। फिर आपका वकील दोबारा उतरता है री एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। इन सब के बीच में एक है हमारे किंग, कौन? मैजिस्ट्रेट।
यस, कभी भी ले सकता है।
मैजिस्ट्रेट, मैजिस्ट्रेट ये ऐसा आदमी है जो आपकी कभी भी ले सकता है। वो सामने वाले की, तुम्हारी, फिर सबकी, मतलब कभी भी ले सकता है। तो magistrate can ask any question at any point of time.
हम भी मजिस्ट्रेट बनेंगे। Will also become magistrate.
Guys, remember, yes, PDF will be available. Guys, remember, magistrate can ask question any point of time. ठीक है।
Hmm.
Cross examination where leading question is present, it is done by opposite side lawyer. Examination in chief is started by same side lawyer. This is very very important topic. Next is hostile witness. ये वो हरामजादा विटनेस होता है जो तुम्हारी साइड होने के बावजूद तुम्हारे खिलाफ बोल जाता है, ठीक है। This is called hostile witness. It is a person who gives false evidence. It is a person who gives false evidence, उसको बोलते हैं होस्टाइल विटनेस, ठीक है। तो ये वही भोसड़ी वाला है जो तुम्हारे <laughs> पैसे लेता है और उसके बाद जो है तुम्हारे खिलाफ बोल के चला जाता है। तो बिकाऊ, बिकाऊ है ये, हॉस्टाइल इज बिकाऊ। Next is very, very important. Every time one question is asked from this topic, that is dying declaration and dying deposition. ठीक है, dying declaration and dying depo-, uh, dying deposition in India.
In India we follow dying declaration. India में डाइंग डिक्लेरेशन है and this comes under 32 Indian Evidence Act.
Yes yes yes
Can you tell me expert witness comes under?
yes. दोबारा आ जाओ, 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 चलो रिप्लाई करो।
Expert witness comes under. Expert witness. Can you answer me? Expert witness comes under. Can you please answer my question? Can you please answer my question? Expert witness. Expert witness.
अभी तो पढ़ाया था, we taught just some time back.
Expert witness. I've already taught you expert witness. Don't mind channel. That is 75 Indian Evidence Act is the right answer.
Yes, very good.
Shweta, Bhajan, very good. Everyone is correct. Chalo, let's study about the dying declaration and deposition.
The basis क्या है इसका? मरता आदमी, पर इंडिया वाले बहुत एमसीबीसी है, कुछ भी कर सकते हैं, कभी भी झूठ बोल सकते हैं।
SCBC है, सही कह रहे हो। डाइंग डिक्लेरेशन से पहले आपके डॉक्टर को आके चेक करना है कि पेशेंट काबिल है, <laughs> काबिल है कि नहीं, तो उसकी मेंटल स्टेट चेक करनी है।
कॉम्पोज com मैन
That is called compos mentis. Compos mentis, this is compos mentis, कि वाकई में आप इसकी रिकॉर्ड कर सकते हो स्टेटमेंट की ये चुदा हुआ बंदा है, समझ में आई?
yes
तो इंडिया के अंदर याद रखना, first doctor has to certify compos mentis. Who can record? This is also MCQ question. Who can record? So doctor साहब, मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट is best, क्योंकि मजिस्ट्रेट मतलब कहीं ना कहीं सुपर पावर है। Magistrate is best, then comes doctor, police, public. ये सब लोग रिकॉर्ड कर सकते हैं, but if anyone ask you which one is best, you have to mark the answer magistrate. उसके बाद ओथ क्या चाहिए होती है? मरते हुए आदमी से बयान रिकॉर्ड करवाना आपको हिंदुस्तान के अंदर, क्या उसमें आपको ओथ पूछोगे उसको कसम खा? नहीं, वो वैसे ही सच्चा है क्योंकि वो मर रहा है, ठीक है।
वैसे सच्चा है, सच्चा है, सच्चा है, मर रहा है। हाँ हाँ हाँ, वाह,
और इंडिया में याद रखना एक ही बात कही जाती है कि मरता हुआ कभी आदमी झूठ नहीं बोलता, वो किसी के भी एल लगा के मर सकता है, तो तुम मरते मरते किसी को एल लगा के जाना चाहो तो तुम लगा पाओगे, ठीक है। तो oath required no. Leading question क्या था हमारा, यस और नो? यहाँ पे नो, लीडिंग क्वेश्चन भी नहीं होता।
नो,
लीड जो बोलेगा वही मानना पड़ेगा, आप उसमें सवाल जवाब नहीं कर सकते।
जो वो बोलेगा बोलेगा ना, वो आप सवाल जवाब नहीं करोगे ना।
तो डॉक्टर साहब रिमेंबर दिस थिंग, ठीक है। ये रिकॉर्ड होती है, ठीक है, मजिस्ट्रेट डॉक्टर नहीं होते हैं, बट इसके साथ साथ आपको दो विटनेस चाहिए होते हैं। तो डाइंग डिपोजिशन आपको रिकॉर्ड करने के लिए दो विटनेस चाहिए, और जो रिकॉर्डर होगा that can be magistrate, that declaration that can be by magistrate, doctor, police और public, but you need to witnesses. अब इसकी वैलिडिटी पे सवाल उठाते हैं guys. Remember validity of dying declaration, it is valid only when person dies. क्योंकि इंडिया में क्या कहा जाता है, मरता कभी झूठ नहीं बोलता। तो remember only when person dies. तो आदमी जब मरेगा उसके बाद, ये एमसीआई का क्वेश्चन था, the time when I was giving exam this was my question कि वैलिडिटी कब होएगी, जीते जी कि मरने के बाद?
हम्म।
मरने के बाद बात आंसर, और मेरा एक नंबर आ गया था। तुम्हारा भी आएगा, तुम्हारा भी दिन आ रहा है 12 दिसंबर को, तुम्हें भी चमकना है। समझ में आए?
यस।
अब डाइंग डिपोजिशन की बात करेंगे। Dying deposition is valid throughout the life,
yes.
out the life.
हम्म।
ये डाइंग डिपोजिशन के बारे में बता दूं, ये यूके या यूएस में होती है, हाई फाई कंट्रियों में।
अंग्रेज लोग है ना,
अंग्रेज लोग नहीं मानते, मरता हुआ सच बोलता है, कभी झूठ नहीं बोलता। अंग्रेजों का अपना फंडा है।
ओथ भी लेंगे फिर तो साले।
ऑलवेज मजिस्ट्रेट्स, हमेशा मजिस्ट्रेट होना जरूरी है।
यस। ये तो ओथ भी कराएंगे साले, भरोसा ही नहीं करते।
और गाइस रिमेंबर, ये तो बिल्कुल मरते हुए से भी कसम दिलवाते हैं अंग्रेज, और सवाल भी पूछेंगे, क्या बात है, लीडिंग क्वेश्चन भी पूछेंगे डिपोजिशन में, ओथ भी दिलवाएंगे, और सिर्फ मजिस्ट्रेट की पावर है डाइंग डिपोजिशन की।
ओहो, सवाल भी पूछेंगे साले। अरे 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 वाह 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 वाह
गाइस रिमेंबर दिस थिंग। और ये इसी वजह से पूरी जिंदगी वैलिड होता है, और इंडिया वाला जिसमें ना कसम होती है ना लीडिंग क्वेश्चन होता है, वो मरने के बाद वैलिड है। डन होगी बात, ठीक है।
वाह
चलो next is legal sections, very very important topic, that is legal section. IPC का आपको याद है क्या क्या करता है आईपीसी, ठीक है, गिव पनिशमेंट, ठीक है, punishment is IPC, very good.
यस
44 IPC is for injury,
yes
44 IPC is for injury, 45 is for life,
वाह
ठीक है, 45 is for life and 46 is for death.
वाह वाह वाह
पहले चोट खाई जिंदगी में और फिर मौत हो गई।
वाह वाह।
तो क्या तुम चोट खाओगे कभी जिंदगी में? क्या कहो, अखरोट खाओगे?
नहीं, चोट चोट।
<laughs> 44, 45, 46, injury life death, injury life death, ठीक है।
वाह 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 वाह।
चलो क्रिमिनल रिस्पॉन्सिबिलिटी उम्र के हिसाब से, ठीक है, तो 12 साल से कम बंदे को ओथ लेने की जरूरत नहीं होती। अब क्रिमिनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात करेंगे, सबसे पहले आईपीसी 82।
एट
आईपीसी 82 कहती है less than 7 years of age not liable for any crime.
Wow.
फिर से बच्चे मन के सच्चे,
So if you get a chance to become 7 year old, <laughs>
I will kill someone because I am not liable for that. 7 साल से कम बच-, आपको किसी को मरवाना हो ना, सबसे पहले बच्चा पैदा करो और 7 साल से पहले उसको ट्रेनिंग दो <laughs> और बता दो साले किसको मारना है तो उसकी बजा दो, <laughs> ठीक है ना सर। आपको मारना किसी को तो बच्चा पैदा करना पड़ेगा, शादी करनी पड़ेगी।
वो तो और बड़ा क्राइम है मेरे लिए।
<laughs> ठीक है, तो remember this thing, IPC 82, less than 7 years of age, anyone, male, female, transgender, no one is liable for any crime. कुछ भी करो, खुल्लम खुल्ला प्यार करेंगे हम दोनों।
वाह वाह।
उसके बाद guys remember IPC 83, remember this thing. ये आईपीसी कहती है कि 7 से 12 साल तक, 7 टू 12 इयर्स के अंदर क्रिमिनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि नहीं है, ये कौन तय करेगा? कोर्ट तय करेगा और उस पर्सन की मैच्योरिटी तय करेगी।
Yes,
पर्सन कितना मैच्योर है कि नहीं है ये तय करेगा, कोर्ट तय करता है मेनली, ठीक है।
okay,
तो criminal responsibility depend on mental maturity of the person, that comes under IPC 83।
Very good.
Now very very famous, it is IPC 84।
12 December, 12 December.
Question number in the first paper, question number 69, 12th December. This question will be there in FMG exam. ये आने वाला है, it is coming guys, remember insanity. इसके अंदर IPC 84, IPC, remember this thing, insane person is not responsible for any crime. ठीक है, insane person is not responsible for any crime. इसके अंदर तीन चीजें होती हैं।
Yes.
पहले <clears throat> बंदा इंसेन का मतलब है उसको कुछ नहीं पता, वो भोला है, ठीक है।
Hmm.
उसके बाद उसके अंदर एक ल्यूसिड इंटरवल आती है, this is lucid interval. In lucid interval वो बंदा दोबारा से सेन हो जा, सेन मतलब आप उसको दोबारा समझ आ जाती है, यानी कि मैं 2 साल से इंसेन हूं पर एक आधे महीने के बीच में मेरे के अंदर इंसेनिटी वापस आ गई और मैं वापस इंसेन हो जाता हूं। अगर दोस्तों इस ल्यूसिड इंटरवल में आप करते हो कोई crime, then you are punish, then this offence is punishable.
Punish. Very
समझ में आ गई? Are you getting my point? Lucid interval क्यों होती है? Because of extra dural haemorrhage.
ठीक है? And, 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 and what is the name for this?
And इसका नाम पूछ, ये आएगा। This rule कि we cannot punish a innocent.
This rule is, what rule is this?
पागल को पता ही नहीं क्या कर रहा है तो सजा क्या दोगे?
What McNaughton?
Very good, very good.
Seher is giving right answer, that is McNaughton
Norton's, McNaughton's rule. Very good.
rule.
100% question.
100% question is there from this. Done है? Next IPC is IPC 86, 80, 85, 85, 85, IPC 85.
One. So we are going in order, है ना? Like we went for 82, 82, 83, 84, 85. Very good. We are in order.
पिचासी आईपीसी क्या कहती है?
पचासी. Yes.
किसी ने आपको पिलाई,
Yes. और फिर?
आपकी मर्जी नहीं थी, आप गए कहीं पे जूस पीने, उसमें उसमें दो पैग मिला दिया, आपने पक्का करा होगा ये अपनी कॉलेज लाइफ में।
हाँ, हाँ, बिल्कुल।
किसी बेचारे को जो ना पीता हो, कोई बेचारा जो ना पीता उसको आपने जबरदस्ती पिलाई होगी।
मैं तो अभी भी नहीं पीता।
अगर उस केस में if that person is doing anything wrong, that person is not responsible. This comes under
If I make you drink and you do crime, you are not punishable.
no,
You make me drink, I do crime, not punishable.
no.
Then we'll both be free.
<laughs>
<laughs> ऐसे ले भाई तू पी, है ना?
क्या बात है, क्या बात।
<laughs> अब, अब दुनिया की माँ बहन एक करते हैं।
So not responsible for any crime. Guys, remember 85 IPC ये कहती है कि आप अगर अनजान थे, आपको पिलाई गई जब, तो हमेशा जब भी पियो अनजान बन के पियो, समझ में आ गई? <laughs> तो you are not, you are not criminal. This, this, this comes under IPC 85. Now we are going in order for IPC 86.
Yes.
IPC 86 कहती है अगर आपने अपनी होशो आवाज में पी और फिर आपने कोई बकचोदी की और फिर आपकी बजाई जाएगी, तो बजाती जाएगी।
Yes.
किस केस में? आईपीसी 86 में आपकी बजा दी जाएगी। 85 में आप अनजान हो, आपको कुछ नहीं पता तो कोई नहीं छेड़ेगा।
Yes.
84 में जब आपकी होश आई थी, आपने क्राइम करा तो आप गए काम से, आप गए काम से।
You're gone.
तो 84, 85, 86, 82, 83, 44, 45, 46 सारी IPC पढ़ ली।
Very good. Very good. Now we'll see
Now it is homicide,
is the death of a person. Death of anyone.
ठीक है, किसी को मारना। गाइस रिमेंबर, किसी को मारना। It is 300 IPC is for definition of murder. 302 IPC is for punishment of. किसी को मार दोगे तो 302, उसकी डेफिनेशन है 300 और पनिशमेंट है 302।
What is 304? 304 कहती है मारना नहीं चाहता था फिर भी मर गया.
It's not murder then.
It's not like unintentional murder. You can say it unintentional murder, that someone was firing you and by mistake that bullet punctured the another person. So this is called, this comes under,
Like I was driving and I kill a person, or I'm a doctor, I kill.
yes, yes,
That will not be murder. Murder is when you actually have a motive.
वाह क्या बात।
You have, yes, plan. मैं चाहता था, गलती से मर गया, सॉरी भाई, मौत हो गई तेरी, I'm sorry, sorry भाई.
कई लोग तो ये भी कहते हैं रात को गलती से साथ सो गए थे, <laughs> सुबह कांड हो गया है तो गलती से था।
हाँ, और सुबह कांड हो गया, तो वही
<laughs> ऐसी गलतियां, ऐसी गलतियां बार बार हो।
गलती से मिस्टेक हो गया है. Okay,
Cause death, sorry, homicide not amounting
okay, we are using English mainly, don't worry. To murder,
to murder.
very good.
Homicide not amounting to murder. Next is 304A. Guys, remember, cause death due to negligence.
A A A,
Can you give me example? I'm expecting example from you.
yes,
Actually, A is for apron, and who wears the apron is, is, is a person who is neglecting you and doing some wrong surgeries in you. Can you tell me what is the answer? Medical negligence. An example, you can write doctor.
yes,
Yes, it comes under medical negligence. If some doctor is doing a crime, मैंने बोला डॉक्टर साहब कैनुला लगा देना इस वाले में, दूसरे वाले में ठोक दिया। मैंने कहा था इसकी एम्पुटेशन करनी है, आपने दूसरे वाले कर दी, मतलब बजाना था किसी को, बजा दी किसी की।
wow,
It comes under 304A, 304A. Now 304B, B is for बीवी, B is for बीवी।
B B,
गाइस रिमेंबर, अगर दहेज के लेन देन को लेकर आपने अपनी बीवी को मार दिया, that comes under 304B and we will say it's dowry death.
wow, dowry death,
Dowry death. Done है जी, dowry death. Very good, very good, very good. 307 is for attempt to murder. You went to kill someone and it was unsuccessful attempt. This comes under 307 IPC.
hmm,
Now we are going to talk about very, very important topic, that is hurt and grievous. Simple and grievous hurt. Simple and grievous hurt. Remember guys, for simple hurt, the IPC is 319.
very good.
Simple hurt मतलब ऐसे ही कोई धक्का दे दिया या थप्पड़ मार दिया, this comes under simple.
थप्पड़ मार दिया.
Grievous means you are using some kind of weapon, so it comes under IPC 320.
So grievous hurt में there are so many things I think.
Yes,
So what, what are, write down grievous hurt में what is there?
yes, please write down in grievous hurt what is there.
Yeah, what? Yes, Let's see what people, we are speaking in Hindi English both यार, दोनों पढ़ा रहे हैं भाई, ठीक है, बाईलिंगुअल चल रहा है।
<laughs>
एंड इफ पॉसिबल में भी चुत चुत पारुस्की तुझे, हाँ हाँ, रशियन में भी, रशियन में लेंगे, रशियन लेंगे, चुत चुत, हाँ थोड़ा थोड़ा,
इंग्लिश में भी लेंगे, हिंदी में भी लेंगे, है ना। रशियन में कुछ बोलते हैं चुत चुत, क्या मतलब होता है इसका? <laughs> चुत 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 हिंदी, चुत चुत इंग्लिश। <laughs> ठीक है,
Yeah. So very simple, loss of any sensory system, eye, hearing, taste, fracture, dislocation, power of limb और face penis का।
yes, correct correct correct, लिम्ब, ठीक है। और अगर पेनिस इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो गया, ठीक है, गया गया 320, 320 IPC.
यस, हाँ ये भी है, यस, डिप्राइवेशन ऑफ मेंबर, पेनिस काट दिया गया, और near death, death के ऊपर। Yes, very good,
Very good. Now guys remember, we learn all of these. Number 1 is voluntary causing simple hurt. This comes under IPC 323, 324, 325, 326.
yes,
Let's learn all of this with a very simple way.
very simple,
Guys remember, सबके अंदर वॉलेंट्री आ रहा है, voluntary, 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 voluntary. That's why it is a crime.
Yes,
Voluntary करोगे तभी तो ये जुर्म है, गुनाह है।
यस,
गुनाह करोगे क्या? किसी को पिला के उसके साथ कुछ करोगे क्या?
नहीं
वेरी गुड, मत करना वरना जाओगे, कंसेंट लेके करोगे, क्या बात है।
कंसेंट लेंगे, कंसेंट,
<coughs> सुनो, चारों में वॉलेंट्री आ रहा है, हार्ट भी आ रहा है, वेपन भी आ रहा है।
हार्ट भी आ रहा है, वेपन भी आ रहा है, बस क्या है,
आप सुन लो, दो में आया सिंपल, पहले दो में सिंपल, दूसरे दो में ग्रीवियस।
ओके, साथ साथ गाल,
पहले दो में सिंपल मतलब voluntary simple, voluntary simple, voluntary grievous, voluntary grievous.
वाह वाह वाह
तीसरी चीज जो ऐड होनी है इसमें, सबसे पहले नॉन डेंजरस, फिर डेंजरस, नॉन डेंजरस, डेंजरस। ऐसे सीक्वेंस याद रखना, सबसे पहले नॉन डेंजरस, फिर डेंजरस, नॉन डेंजरस, डेंजरस।
वाह
तो मेरे साथ एक बार दोबारा बोलेंगे, वॉलेंट्री चारों के अंदर है, 323, 24, 25, 26। वॉलेंट्री चारों में, पहले दो सिंपल, दूसरे दो ग्रीवियस, पहले दो सिंपल, दूसरे दो ग्रीवियस, पहले नॉन डेंजरस फिर डेंजरस, फिर नॉन डेंजरस फिर डेंजरस।
वाह वाह,
चलो इनको कंबाइन करते हैं। तो मैंने कहा था वॉलेंट्री सब में है, तो सबसे पहले क्या है? Voluntary causing simple hurt with non dangerous weapon. Voluntary causing simple hurt with non dangerous weapon comes under IPC 323. Next one is voluntary causing simple hurt. Simple simple दो बार था, दोबारा से सिंपल आ गया। Voluntary causing simple hurt with, पहले नॉन डेंजरस वेपन था, अब dangerous weapon, now it is dangerous weapon. तो voluntary causing simple hurt with dangerous weapon is 324 IPC.
नेक्स्ट मैंने बोला था क्या वॉलेंट्री सब में है, तो दोबारा वॉलेंट्री आ गया। अब पहले दो सिंपल पढ़े थे, अब दो ग्रीवियस पढ़ने हैं, तो now it is time for grievous hurt. तो पहला है तो नॉन डेंजरस, तो guys collectively will speak voluntarily causing grievous hurt with non dangerous weapon, IPC 325। Then again voluntary सब में है तो वॉलेंट्री आ गया, ग्रीवियस दोनों में था, ग्रीवियस आ गया, पहले नॉन डेंजरस था, अब की dangerous, it is dangerous weapon, voluntary causing grievous hurt with dangerous weapon. Guys remember, एक बार दोबारा से, सिंपल हर्ट का आईपीसी 319, ग्रीवियस हर्ट का IPC 320, voluntary causing simple hurt with non dangerous weapon, जल्दी से बताओ, you have to fill in the chat box, ठीक है। Voluntary causing simple hurt with non-dangerous weapon. Which IPC? Can you tell me which IPC? Which IPC? Voluntary causing simple hurt with non-dangerous. It is IPC 323. Then again, voluntary causing simple hurt with dangerous weapon. It is IPC 324. IPC 324. Then voluntary causing grievous with non-dangerous. Grievous with non-dangerous 325.
non
Now voluntary causing grievous with dangerous. Grievous with non-dangerous 325. Grievous with dangerous 326. Grievous using what? Simple, sorry, simple hurt with non-dangerous is 323. Simple hurt with dangerous is 324. Very, very, very simple.
इसे बच्चे पूछ रहे हैं कि ये डेंजरस वेपन का फंडा क्या है।
बस
देखो, देखो, एक, एक तो देखो इसमें ना मैं देखा बड़ा फनी सा बना था, देख कैसे बना था, एन डी, देख बात कैसे बना, ऐसे नॉन डेंजरस एन फिर डी फिर एन और फिर डी, तो एन डी नहीं दूँगा, नहीं दूँगा,
फिर डी नहीं दूँगा, दूँगी।
दूँगी नहीं दूँगा। <laughs> चलो देखो सिंपल सी बात है, dangerous weapon is something which can actually kill और harm you severely. Are you clear? Like any sharp knife, okay, axe और any ballistics like gun.
X, x क्या बोल, कुल्हाड़ी की एक्स?
Axe कुल्हाड़ी, एक्स तो मार चुकी है, छोड़ो, ठीक है।
अच्छा। <laughs>
सो किल और harm, that is called is dangerous. So, uh, this pencil is what? Dangerous, non dangerous? This pencil is dangerous, non dangerous?
Depend करता है घुसा रहे हो कि मार।
<laughs> If you give it to John Wick, have you seen that movie John Wick wali? Paras, he killed 3 people with a pencil.
Wow,
But that is not a dangerous weapon, okay? It's non-dangerous, clear? But a scalpel will be a dangerous one. So sharp or the one which is giving trauma, clear, severe trauma, which can actually incapacitate or kill you, is called as dangerous weapon.
Yes, done है जी। चलो लेट्स मूव फॉरवर्ड, याद हो गया सबको, लेट्स मूव, ठीक है। अब बात करेंगे किसकी, 326 326 ए।
यस,
तीन ने दो पे छिड़का, क्या छिड़का?
थ्री Acid,
Acid. three people thrown acid, तो तीन ने दो पे छिड़का।
ऐसे six three two six,
326 A is for A A A acid attack.
Yes,
तीन ने दो पे छिड़का और बची क्या है?
बच गई।
एसिड अटेम्प्ट। तो एसिड अटैक के लिए 326 ए, एसिड अटेम्प्ट के लिए 326 B.
यस,
Acid attack 326 A, acid attempt 326 B.
वाह वाह,
सेक्सुअल ऑफेंस की बात करेंगे 375 and 376।
डेफिनेशन,
375 is for definition and 376 is for punishment of रेप।
वाह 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 वाह,
डॉक्टर साहब ठीक है।
Very good.
Then it is for 376 A B C D L O M L O P.
yes, A,
Yes sir, yes sir, I will do, I will pass, I will pass.
Yes, ए, आओ आओ, ए,
आ जाओ वापस इस थ्री सेवेंटी सिक्स ए की दुनिया में। तो आओ, जब कोई आदमी कोमा में चला जाता है तो तुम कहते हो आ जाओ आ जा। A A A 376 A, when rape victim, rape victim dies और गोज इन कोमा।
ओ ऐसा किया, वेरी
रेप विक्टिम या तो कोमा में चला जाए या मर जाए, तब धारा लगती है 376 ए। बी का क्या मतलब है? बी, बी मतलब बीवी, बी मतलब बीवी। बीवी से डाइवोर्स होने के बाद भी अगर आपने बीवी से बकड़ चोदी करी तो आपके ऊपर धारा लगेगी 376 बी, बी फॉर बीवी।
बी फॉर बीवी।
Very good. Forceful sex after marriage, after divorce, sorry <laughs> marriage नहीं, divorce. Forceful sex after divorce, अगर डाइवोर्स होने के बाद भी बीवी साथ बकचोदी करी तो 376 बी।
तो फिर लिया ही क्यों था डिवोर्स?
भाई तो <laughs> सी से क्या है?
उसके साथ ही करना था तो छोड़ा क्यों?
सी, सी से कस्टोडियल,
स्टडी मतलब पुलिस वाले नहीं, आ, आ, आ।
पुलिस कस्टडी में गई महिला, पुलिस वाले ने बजा दिया, तो पुलिस वाले के फिर क्या लगेगा? 376 सी। 376 सी इज फॉर कस्टोडियल रेप। अब इस केस में कौन आएगा इन्वेस्टिगेशन के लिए? कैन यू टेल मी? हमने पढ़ा है कस्टडी के अंदर कोई भी बकचोदी हो जाए तो कौन आएगा? Who will come?
कौन आएगा?
Who will come?
The one who supreme,
One who is supreme of police. Who will come? Can you tell me?
Please, please, magistrate Irfan is right, Khatoon is right, magistrate, magistrate.
Yes.
Now D, D for dog. तो हमने पढ़ा है आदमी कौन होता है?
कुत्ता।
<laughs> All males are dog.
Yes, all males are dog,
Why they are dogs? Because वो हर जगह मुंह मारते हैं। तो guys remember, <laughs> we are good people, good people, you can trust us, है क्या नहीं?
but we are sophisticated. We are sophisticated. Yes, we are.
तो 376 डी, ठीक है।
Dog. और डॉग क्या करते हैं? मिलके गैंग में आते हैं, कुत्ते झुंड में आते हैं, झुंड, शेर अकेला आता है, कुत्ते झुंड में आते हैं, ग्रुप में।
और कुत्ते क्या कभी भी अकेले नहीं, शेर अकेला आता है, कुत्ते झुंड में, ठीक है।
D for dog, dog in group, group is क्या?
तो guys remember gang rape, gang rape के लिए जो आईपीसी है that is 376 D, 376 D.
oh D, Wow,
376 E is for excess
ओहो
हीनियस क्राइम।
ओहो, वेरी वेरी बैड,
जैसे निर्भया हत्याकांड हुआ था उस जैसे केस के लिए there is excess heinous crime, that is 376 E, 376 E। तो एक बार दोबारा से, दोबारा से 375 D and 376 P is for rape, definition and punishment of rape. Victim अगर कोमा में चला गया या मर जाता है रेप का, देन 376 ए, तो उसको क्या कहते हो? आजा आजा बोलते हो, आजा ओ आजा। बी इज फॉर बीवी, डाइवोर्स के बाद अगर बीवी के साथ कर दी बकड़ चौदी तो क्या लगेगा? 376 बी। अगर कस्टडी के अंदर हो जाता है रेप 376 सी।
वेरी गुड।
अगर कुत्ते झुंड में मतलब D D D gang rape 376 डी ओ जी, ठीक है, गैंग रेप, ठीक है, ये कुत्ते होते हैं, ये वाले कुत्ते होते हैं, ठीक है।
dog, dog लिख दे, डॉग लिख, डी डी डॉग लिख, एक कुत्ता ही बनाए। <laughs>
उसके बाद 376 E E E is for excess heinous crime, excess heinous crime. 498 IPC was question, it is जो रिलेटिव मिलके, पति के माँ बाप मिलके जो सताते हैं ना औरतों को, उनके ऊपर लगती है 498 IPC for battered wife, battered wife.
वाह, अरे ये तो छोड़ ही गया एक तो। 76 के बाद अगला नंबर क्या होगा पारस?
अगला नंबर क्या है?
बताओ, बच्चों से पूछो कौन सा आएगा।
76 के बाद क्या आएगा?
77 वो क्या होता है पारस?
7। क्या होता है सर?
पूछ जरा।
और इस तीन <laughs>
तीन लोग साथ साथ, थ्री पीपल एक साथ करें, ये तो बहुत ही गलत चीज है।
377 IPC is for unnatural sex.
किसके लिए? ओहो, what is unnatural से?
Unnatural sex होता है कि अब आपने जहां मेन मुद्दा था वहां नहीं डाला, उसके अलावा सारे एक्सपेरिमेंट कर लेना, यानी कि else than peno vaginal sex if you are performing any other sex, कानों से, नाक से, kissing is नहीं, किसिंग कौन सा सेक्स है?
ओके okay okay, that is all. इवन kissing is then kissing what?
मुंह उठा डाला, कैसे बात कर रहे हैं सर? आपकी सेक्स की डेफिनेशन क्या खराब हो गई कि आप मतलब माना कि हम दिसंबर में रशिया जा रहे हैं, बट आप अभी से मतलब क्या मतलब, हाँ मतलब ठीक है, इट्स ओके, ठीक है।
<laughs> नहीं, कोर्ट केस I think
वॉलेंट्री मिसकैरेज की बात करेंगे। अगर मिसकैरेज होती है, guys remember, miscarriage with consent of mother, then IPC 312, 312 IPC, miscarriage with consent of mother, मां से पूछ करके बच्चा गिराया गया तो 312। मिसकैरेज विदाउट कंसेंट, मां से बिना पूछे बच्चा गिरा दिया तो 313। ठीक है, फिर मां पूछ सकती है कि तेरा अकेले का था क्या, तेरा अकेले का था क्या, मेरा कुछ नहीं था क्या, इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता। तो 313 miscarriage without consent of mother, so mother can ask कि तेरा अकेले का था क्या, तेरा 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 313। 314 death of mother due to miscarriage, criminal abortion, मां की डेथ हो गई तो मां का जो हस्बैंड था ना वो चुप जाएगा, तो 314, 314, 14, तो हस्बैंड चुद गया तो 314, क्योंकि उसने क्रिमिनल अबॉर्शन करवाया जिसकी वजह से मदर की डेथ हो गई। ठीक है जी, ठीक है जी। 317 abandonment of child by parent, 12 साल से कम बच्चे को अगर कोई उसके माँ-बाप भूले भटकने के लिए छोड़ देते हैं, that is also punishable under IPC 317। ठीक है, now it's time for chapter 2, that is traumatology. Traumatology के अंदर सबसे पहले हम पढ़ेंगे blunt force trauma. Blunt force trauma में सबसे पहले है अब्रेशन। अब्रेशन होता है रगड़ लग जाती, जब तुम रगड़ देते हो दैट इज अब्रेशन। ठीक है, रगड़ तुम्हें कहीं भी लग सकती है, घुटनों में, डॉगी स्टाइल करते हुए, <laughs> वो भी अब्रेशन होता है ना।
वो भी एवरेज।
सो, इसके अंदर the layer affected is only epidermis, सिर्फ एपिडर्मिस जाती है, only epidermis is gone in abrasion and scab formation is seen. Scab होता है ना, ब्लैक ब्लैक कलर के जो वो बन जाता है उसके बाद, that is scab formation is seen and only epidermis is gone in abrasion. Now we are going to study about types of abrasion. Number 1 is scratch. तुम करते करते वाइल्ड हो जाते हो तो तुम दूसरे इंसान को नोचते हो, स्क्रैच। तो ये देखो इस बेचारे भोले मानुस को भी किसी ने नोचा है, दिस इज पिन या थॉर्न नेल से हुआ है, है ना। फिर ग्रेज अब्रेशन कब आता है गाइस, रिमेंबर जब तुम गिर जाते हो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में तब लगती है तुम्हें ग्रेज। ग्रेज गिर जाते हो, ग्रेज कहां गिरते हो, रोड पे, तो र जी र ग्रेज ग्रेज। ठीक है, most common seen in road traffic accident. Other one is pressure abrasion.
जैसे तुम किसी को लव बाइट देते हो।
भाई बाइट खा गया साले, ये बाइट है,
<laughs> तो सही तो बोला, आदमी कुत्ता होता था, कुत्ते जैसे खाया उस बेचारी को यार, उस बेचारी को कुत्ते जैसे खा दिया, कुत्ते जैसा।
मर जाती है। Very bad, this is not tolerable.
ठीक है, दिस इज नॉट टॉलरेबल यार, ये कोई लव बाइट होता है?
मर जाती इन्फेक्शन तो कैरोटिड है, हाँ
मैं कैरोटिड जगलर में सब फाड़ दिया इसका बेचारी का, है ना?
हाँ, वेरी बैड। तो अंदर तो पता नहीं क्या ही क्या होगा, नीचे पता नहीं क्या ही किया होगा।
ऐसा, ऐसा नहीं करना। तो प्रेशर अब्रेजन है, जैसे बाइट मार्क है या लाइगेचर मार्क है, ठीक है जी। अगला है पैटर्न अब्रेशन। पैटर्न, एक पैटर्न फॉलो करेगा, जैसे टायर मार्क या ऑब्जेक्ट का, टायर मार्क या ऑब्जेक्ट का पैटर्न फॉलो होएगा। Now we are going to talk about colour of scab.
Oh
Colour of scab, colour of scab की बात करेंगे तो रॉ कलर कब आएगा? Less than 12 hours.
वाह,
Reddish scab, scab का कलर रेड कब हो जाएगा? मोर देन 12 आवर्स, ठीक है। उसके बाद रेडिश ब्राउन कब होएगा? 2 से 3 दिन में। फिर ब्राउन होएगा 4 से 5 दिन और ब्लैक हो जाएगा 6 से 7।
पूरे हफ्ते में, वाह वाह
हफ्ते भर में आपको जो चोट लगती है वो काली हो जाती है, 4 से 5 दिनों में वो ब्राउन हो जाती है, रेडिश ब्राउन हो जाती है 2 से 3 दिनों में, लाल रेडिश स्कैब हो जाता है 12 घंटे के बाद, और बिल्कुल रॉ कलर होता है ना 12 घंटे से पहले। तो mnemonic is R R R B B B, रा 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 बा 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 रा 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 रा।
वाह, तीन बार रा फिर तीन बार बा, वाह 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 वाह।
अबे क्वेश्चन आता है इस पे, हल्के मत ले लेना इसको, नहीं आता हो तो मैं कभी पढ़ाता भी नहीं। कंटूशन, व्हाट इज कॉन्टूशन या ब्रूज? अब्रेशन पढ़ लिया हमने, रगड़ होती है। अब कंटूशन क्या होता है? What is contusion? Remember in contusion और bruise there is a collection of blood is seen under skin, that is called extravasation.
Yes
Extravasation is seen,
yes,
that is collection of blood,
under the skin,
collection of blood under the skin.
Yes,
And also you will see the swelling
blood भर गया तो ऑब्वियसली स्वेलिंग आएगी, हाँ, Yes, because of the haemoglobin, very good, all
and discoloration. Discoloration is there, that is contusion. Also remember the margin of contusion is irregular. Margins are irregular, that's why margins are irregular.
margins. तो क्या क्या चीजें इसके अंदर, ठीक है, extravasation and irregular, irregular margins with swelling and discoloration is a feature of contusion.
yes
ठीक है, नील पड़ जाता है, किसी ने लठ दे दिया जोर से तो आप कैसे हो जाता है, खून जमा हो जाता है वहां पे, खून जम जाता है, that is contusion bruise. Types क्या क्या इसकी guys, remember type is ectopic bruise, या इसको बोलते हैं माइग्रेटरी, यानी कि चोट कहीं पे लगी और निशान कहीं पे, कहीं क्या था, कहीं का तीर कहीं, ओ नहीं नहीं, बानमती ने खंबा तोड़ा, नहीं क्या था यार वो, आई, I just फॉरवर्ड, ठीक है, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, बानमती ने खंबा तोड़ा।
वाह वाह, निशाना कहीं पे नहीं। चलो जो भी है, आओ ये बताओ क्या है। वाह, चलो
<laughs> बकचोदी वाली चीजें ज्यादा जल्दी याद आ जाती है ना।
बढ़िया बढ़िया करो।
तो bruise away from site of impact, ectopic bruise, bruise और माइग्रेटरी ब्रूज क्या होता है, bruise away from site of impact. What is this, can you tell me? Anterior cranial fossa fracture, also ENT question. Guys, can you tell me what is this? Can you see in the eyes of this beautiful ma-, uh, man and can you tell me what is this? This is raccoon eyes. First answer is given by Irfan again. Very good. This is raccoon eye.
पांडा भी तो हो गया,
Raccoon or panda eye. Panda. Panda is seen in China. Then in the middle cranial fossa, which sign is this? Can you tell me which sign is this?
ये एनटीए भी आ सकता है।
ENT question. Middle cranial fossa mein what, what is this? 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 Middle cranial fossa, what is this? This is none other than battle sign. Dream catcher has given the right answer. This is battle sign.
Yes, very good,
This is battle sign is seen due to fracture of middle cranial fossa.
very good,
Anterior cranial fossa की वजह से क्या देखने मिलता है? Raccoon eyes और panda eyes.
yes,
So pattern bruise में you will see six penny bruise. Sometime you will see like गला दबाने पे butterfly bruise is there, tram track line bruise is there.
गला दबा,
These are the different types of pattern bruise. Now we'll talk about the colors of contusion.
Yes,
Colors की बात करेंगे गाइस, रिमेंबर जिसके अंदर ज्यादा ऑक्सीजन होती है वो लाल लाल होता है, इसी वजह से रेड कलर।
वाह, लाल लाल,
ऑक्सी हीमोग्लोबिन की वजह से red colour of bruise is seen. That means your bruise और contusion is totally fresh. Your contusion is fresh decided by a color, simply that is red color. Now deoxyhemoglobin, अब ऑक्सीजन चली गई तो कैसा हो जाएगा? ब्लू।
ब्लू,
ब्लू हो जाएगा। इट मींस कुछ घंटे या तीन दिन तक ये ब्लू रहता है। फ्रेश होगा तो लाल कलर, कुछ घंटे से तीन दिनों तक इसका कलर रहता है blue, that is because of deoxy haemoglobin. अब देखो हीमोसिड्रिन, तो सर दर्द कौन करता है? बीवी। कौन करता है? बीवी। सर दर्द कौन करता है? सिड्रिन, बीवी।
हस्बैंड भी कर सकता
तो बीवी, बी से brown violet. Brown violet color of contusion is because of hemosiderin and it is seen on five, between five, four to five days. चार से पांच दिनों के बीच में हीमोसिड्रिन की वजह से ब्राउन वॉयलेट कलर देखने मिलेगा। Biliverdin, wow, green colour. And bilirubin का तो बताने की जरूरत ही नहीं है, येलो येलो।
liver में बाइल आता है, हाँ, लीवर से बाइल आता है, लीवर ग्रीन होता है ना, ये जॉन्डिस हो गया भैया,
तो ऑक्स, वेरी गुड, ऑक्सी हीमोग्लोबिन की वजह से रेड, डीऑक्सी हीमोग्लोबिन की वजह से ब्लू, हीमोसिड्रिन की वजह से बीवी, सिरदर्द बीवी, ब्राउन वॉयलेट, बिलीवर्डिन की वजह से ग्रीन एंड बिलीरुबिन की वजह से yellow, yellow dirty fellow.
ब्लू ब्राउन ये
Next is lacerations. Guys remember all layers are breached.
सब फट गया, लसरेट कर गया ना।
Laceration का, एब्रेशन का मतलब था रगड़, कॉन्टूशन या ब्रूज का मतलब था एक्स्ट्रावेसेशन ऑफ ब्लड, ठीक है, निशान पड़ जाते हैं। नाउ लेसरेशन मतलब फट गया, पूरी की पूरी लेयर फाड़ के रख दी। This is laceration, all layers are breached.
Yes
We'll talk about the split laceration. Split laceration is seen in the bony prominence
yes,
like elbow, ठीक है, यहां पे हड्डी ज्यादा बाहर आती है, फोरहेड, शिन, ठीक है।
ये दिख रहा है ना, ये
This is seen in bony prominence, it is slit laceration.
yes
Margins appear regular. In split laceration में क्या होता है? रेगुलर मार्जिन होता है। ऐसे लिया आपने कोई हथौड़ा कुछ लिया, यहां पे मारा, बिल्कुल एक साथ कटेगा। That's why the margins are regular in split laceration. अब खींच के बिल्कुल स्ट्रेच लेसरेशन की बात करेंगे, इट इज सीन। ये क्यों फटती क्यों है? जब ज्यादा खींच दोगे तब फट जाएगी। तो अब फाड़नी है, या तो बिल्कुल एकदम से दो रेगुलर मार्जिन काट लो, या तो बिल्कुल फाड़ो, ऐसे चीर के फाड़ दो, ठीक है। Seen due to over stretching of skin. Avulsion की बात करेंगे, seen due to rotational forces. Rotational forces के अंदर एमसीक्यू है, डी ग्लविंग इंजरी होती है।
yes
The MCQ comes in this form, degloving injury के अंदर कौन सी चीज बाहर नहीं आती है? The first structure which never comes out is fascia.
yes yes yes, very फैट वैट सब
बाकी सारा चीज बाहर आ जाता है, सारी लेयर बाहर आ जाती हैं।
वेरी।
पहली लेयर जो अंदर रहती है डीग्लविंग इंजरी में, that is fascia. It is a sure shot MCQ.
और ये भी आता है किस तरह की हो, लेसरेशन है, इंसीजन है, एब्रेशन है, ब्रूज है, चारों में से एक आता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये क्या है बस।
कट लेसरेशन की बात करेंगे, चॉप इन। इसमें आपने क्या करा, heavy weapon like axe, axe is always heavy, ठीक है, विद शार्प एज।
yes,
आपने क्या लिया, कुल्हाड़ी, कुल्हाड़ी ली और कहीं भी मारी, जैसे आपने कहा मारा, मेरे पैर पे मारा, इस पे टीबिया पे मारा, चमड़ी तो फाड़ी फाड़ी दोस्तों, बोन भी फाड़ दिया। This is called cut laceration. Cut laceration और चॉप इंजरी, इसमें बोन भी इन्वॉल्व होता है, बाकी सारी में सिर्फ स्किन, स्किन इन्वॉल्व है। स्ट्रेच वाली में आप स्ट्रेच करके फाड़ सकते हो। एवल्शन में there is a degloving injury seen and the first one is split laceration, most commonly seen in bony prominence, bony prominence. Next is in sharp force trauma. Next one is sharp force trauma. सबसे पहले है इंसाइज्ड वुंड। इंसाइज्ड वुंड की एग्जांपल क्या है, सर्जिकल ब्लेड। स्कैल्पल वगैरह लेते हो आप चमड़ी काट के लिए, this is incision, you are giving incision, example is surgical blade.
तो इसके मार्जिन बहुत स्मूथ होंगे ना,
बिल्कुल, margins are always very smooth, you can define the margins, because अगर मार्जिन्स इरेगुलर होंगे how you can suture, है ना। Tailing, tailing is seen in incised wound. और ये हेल्प किसमें करते हैं, टेलिंग किसमें, आपने किसी को चाकू मारा, आपने किसी को चाकू मारा ऐसे, बिल्कुल, है ना। अब ये पता कैसे चलेगा कि चाकू यहां से मारा, इधर से मारा, इधर से मारा, है ना। तो टेलिंग ऑलवेज ये बताती है कि डायरेक्शन ऑफ वुंड, डायरेक्शन, ठीक है।
तो कुत्ते की पूंछ से पता लगता है पिछवाड़ा आएगा, है ना। <laughs>
<laughs> It helps in determining, determining the direction of force, direction of force, direction of force के लिए there is tailing and it is seen in incised wound. और incised wound में आपने एग्जांपल याद करा है सर्जिकल ब्लेड, ठीक है डॉक्टर साहब। नेक्स्ट is bevelling, ठीक है। Bevelling is always suggestive of homicide. क्या होता है ना, जब आपको खुद को मारते हो ना तो आप हमेशा ऐसे मारते हो सीधा, एंगल हमेशा कैसा होता है, परपेंडिकुलर होता है। अब किसी ने आपको मारा, ये कैसे पता चलेगा, उसके मारने के एंगल पे। तो एंगल कौन बताता है, बेवलिंग, क्योंकि सामने वाला आपको ना ऐसे नहीं मारता, वो हमेशा ऐसे टेढ़ा मारता है, ऑब्लिक फैशन में मारता है। तो it is bevelling is angle is always seen, और बेवलिंग होता है it tells about the angle and will help you to differentiate between homicide and suicide, because suicide में आप हमेशा ऐसे कट करते हो परपेंडिकुलर, और होमिसाइड के अंदर always there is a oblique angle, always there is a oblique angle. Now we'll talk about the ageing of incised wound. Incised wound का उम्र कैसे पता चलेगा दोस्तों? फ्रेश होगा अगर तो उसके अंदर देखने मिलेंगे न्यूट्रोफिल्स, फ्रेश होगा तो न्यूट्रोफिल्स, अगर 12 घंटे पुराना होगा तो मोनोसाइट देखने मिलेंगे आपको, 24 घंटे पुराना हो तो एंडोथीलियल लेयर्स आएँगी उसमें, और 2 से 3 दिन पुराना होगा तो ग्रेनुलेशन।
यस,
बस remember this thing, granulation tissue.
Yes,
Granulation tissue will appear on the day 2 और 3। डे 2 और 3 में क्या आएगा? Granulation tissue. And remember scar is always present after 7 days. Scar कब प्रेजेंट होगा? 7 दिनों के बाद। Granulation tissue is 2 to 3 days, 2 to 3 days. Fresh होगा तो neutrophils. Guys remember 3 things, fresh होगा तो you will see neutrophils, granulation tissue देखने मिलेंगे 2 से 3 दिन में, and scar you will see after 7 days.
Very good.
Now will talk about the stab injury.
घोप दिया।
खोप दिया, घोपा, क्या कर दिया? घोपा, पा पा,
स्टैब मतलब और भी चीज होती है स्टैब।
डाल, डाल दिया भी स्टैबिंग होता है, होता है कि नहीं होता है?
हाँ वही वही स्टैब में नहीं, नहीं वो कुछ और होता है। नहीं उसमें पॉइंटेड है, उसमें पॉइंट कहाँ होता है?
पॉइंटेड भी हो सकता है, नहीं क्या भाई अपनी अपना वो है ना।
नहीं अच्छा हो सकता है।
Weapon with pointed ends will lead to stab injury.
Yes,
आपने कोई कील ले लिया, पेंसिल ले ली, है ना, ये एकदम बजा दे एकदम, है ना, पेन ले लिया, अगर बजा दे, this is called stab injury.
पेन, पेन पेन ले लिया पेन। वाह,
Stab injury, stab injury के अंदर एंट्री वुंड इज क्या होता है बता दो, चलो तुम ही बता दो। Let me ask you question, in stab injury जहाँ से मारते हो वो बड़ा होता है, जहाँ से निकलता है वो छोटा होता है। अब बता दो, can you tell me stab injury के अंदर एंट्री वुंड इज लार्ज और short? Can you, can you please tell me the answer, entry wound and exit wound, can you? बस जल्दी बोलो, अब बोलो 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 बोलो। एंट्री लार्ज, एग्जिट स्मॉल। जहाँ से डालोगे ज्यादा फाड़ेगा स्टैब में, जहाँ से निकलेगा वहाँ पे थोड़ा, ठीक है। तो क्या कहता है, घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही रास्ते में है उसका घर। वाह, हाराकिरी, हाराकिरी। जब जापानीज सोल्जर्स हार जाते थे तो अपने पेट में चाकू मार लेते थे सरेंडर करने से अच्छा।
हार गया।
समझ में आई? हाराकिरी, हाराकिरी और सेपिकू, समझ में आई? ठीक है, डन बाय जापानीज सोल्जर, ठीक है।
हम्म,
और ये एक स्टैब इंजरी कहां पे? एब्डोमेन।
ये एक शार्प ऑब्जेक्ट लेंगे और सीधा अपने पेट में खोप देंगे।
बड़े, बड़े शर्मीले लोग हैं जैप।
बड़े श-, शर्मीले क्यों हैं? खुददार हैं, खुददार हैं, खुददार नहीं दिखाते क्या?
इनके में ना ऐसे बॉक्स आते हैं, इनके वीडियो देखो तो उसमें दिखाते भी नहीं है ये। बॉक्स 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 आता ब्लड नहीं नहीं ब्लड आता है, ब्लड।
इन बच्चों को पता नहीं होगा इस चीज का। <laughs> ये आप जैसे प्रो लोगों को ही पता है, दिखता है कि नहीं दिखता है उसमें, ठीक है, ठीक है guys, very good.
<laughs> नहीं नहीं, पीपल नो।
Now we talk about the skull fracture, fissure fracture और linear fracture. Always one fracture is asked from this, this, this topic. Most common fracture of skull vault, fissure fracture और लीनियर फ्रैक्चर।
यस,
इसके अंदर क्या होता है? Single thin line fracture. It is single, ये देखो, you will see a single thin line, MCQ. This is a most common fracture of vault. Single line आने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं और तुम्हारे सिंगल रहने के चांसेस भी सबसे ज्यादा हैं। नेक्स्ट इज डिप्रेस्ड और सिग्नेचर फ्रैक्चर। एमसीआई का क्वेश्चन रह चुका है दोस्तों। डिप्रेस्ड और सिग्नेचर फ्रैक्चर की बात करेंगे। Second most common fracture of skull vault. Number 1 was fissure fracture और लीनियर फ्रैक्चर, ठीक है। नंबर 1, फर्स्ट एफ से फर्स्ट, एस से most common. Second most common is depressed और सिग्नेचर, डिप्रेस्ड और सिग्नेचर। एग्जाम्पल जैसे किसी ने सर में हथौड़ी मार दी हो, एग्जाम्पल है जैसे सर में किसी ने हथौड़ी मार दी हो, this is called depressed fracture. Next is comminuted fracture और स्पाइडर वेब फ्रैक्चर। इसमें क्या होता है, पूरे के पूरे भेजे की मां बहन हो जाती है। Multiple fracture lines intersecting each other, बहुत सारी fracture lines, you can watch, ये फ्रैक्चर लाइन, ये फ्रैक्चर लाइन, ये फ्रैक्चर लाइन, मतलब पूरा है, मतलब बच गए इसके, लौड़े लग गए, ठीक है। तो ये क्या है, कम्युनिकेटेड फ्रैक्चर और spider web fracture. Next is very very important, that is, that is, that is diastatic और सूचरल फ्रैक्चर। इसमें क्या होता है, there are suture lines present over on our vault, skull vault, ठीक है। स्कल के ऊपर सूचर लाइंस प्रेजेंट होती है, ठीक है। अगर कोई फ्रैक्चर लाइंस उनके साथ साथ में घूमने जाती है, साथ साथ में घूमने जाती है, जैसे कि ये सूचर है normal and this is fracture line going along with the suture, this is called sutural और डायास्टैटिक फ्रैक्चर। ये क्या कहता है, lines runs along the suture line commonly associated with sagittal suture. We all know the sagittal sutures are present in the back, and the most commonly associated sut-, uh, suture with this kind of fracture is sagittal suture, and it is seen in young adults. तो सुजा-, sutural और diastatic के अंदर याद रखना commonly associated with sagittal suture, and it is seen in young adult. It is seen in young adults. Now we'll talk about a very very important MCI का क्वेश्चन 12 दिसंबर को।
2021, ठीक है गाइस रिमेंबर पॉन्ड्स और पिंग पोंग फ्रैक्चर। क्या होता है, बच्चों का स्कल हार्ड नहीं होता, बच्चों का skull is very very soft. तो guys remember it is seen in infants, ठीक है, कहीं भी क्रैक नहीं है इस चीज में, ठीक है।
हम्म।
Now most most common cause forceps delivery.
Pressure.
जब हम डिलीवरी कराते वक्त फोर्सेप्स का यूज करते हैं उस वक्त ये फ्रैक्चर होने के चांसेस सबसे ज्यादा है। This is called Pott's fracture और पिंग पोंग फ्रैक्चर नाम से भी जानते हैं इसको। It is seen in infant and most common cause is forceps delivery, ठीक है। Our next, next chapter is forensic ballistics. This is gun, ये है गन और आपके पास है,
गन।
आपके पास भी एक गन है, है कि नहीं है?
यस।
आपके पास गन है कि नहीं है?
उसमें गोलियाँ लेकिन लिमिटेड होती है।
उसमें गोलियाँ लिमिटेड नहीं, अनलिमिटेड है, कई मिलियन बिलियन उसमें जो बारूद है ना, बारूद कभी खत्म नहीं होता।
<laughs>
एक बार खाली करा फिर भर गया, एक बार खाली, मतलब समझ रहे हो।
ये गोलियाँ खत्म नहीं होती, बंदूक बंद हो जाती है।
यहाँ क्या होता है, यहाँ बंदूक खत्म हो जाती है क्योंकि इंसान की बनाई हुई है, इंसान की खुद की कभी नहीं खत्म होती।
बंदूक के अंदर
अब फायर, रात को फायर, सुबह फायर।
दिन रात फायर,
कोई ऐसा टाइम था लोग चार चार बार फायर निकालते थे उससे, फिर पांच पांच बार। अब ऐसी स्टेट आ गई है फायर निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ती।
हफ्ते में एक बार। <laughs>
<laughs> है कि नहीं? क्या बात है यार, क्या दिन है।
उतरा गाना है, चलदी बंदूक चलदी बंदूक कौन सा है वो गाना है?
न- बंदूक मार ले, पता नहीं कुछ है ऐसा कुछ।
हो गया। चलो
<laughs> Million bullets are there with you, सबके पास है ना, संभाल के रखना भाई, पता नहीं कब कमी पड़ जाए, ठीक है।
चल कर दे रहे हैं बाद में।
चलो रेंज की बात करेंगे, ठीक है। व्हाट इज बोर, पहले बोर की समझा देता हूं। बोर होता है inner diameter of the barrel. ये बैरल है आपका, ये कितना मोटा है, इसका डायमीटर जो होता है दिस इज कॉल्ड बोर, ठीक है, दिस इज कॉल्ड बोर, ठीक है, this is called bore, this is breech, this is stock, ठीक है, and this is barrel.
हम्म, अच्छा हुआ छेद बोर है ना।
Barrel, bore, breech, stock.
वाह।
Now I will tell you the range. Shotgun का रेंज होता है 50 टू 60 यार्ड्स, 50 टू 60 यार्ड्स, ठीक है। रिवॉल्वर का रेंज है 200। सकते हैं मिलिट्री वालों से बचना,
अरे पबजी में कौन सी होती है?
पबजी में तो सब होता है, सारी होती सारी, ठीक है।
<laughs> सारी होती है। वाह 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 वाह।
गाइस रिमेंबर दिस थिंग। अच्छा गुड्डू का <laughs> Shotgun 50 to 60 yards, revolver 200 yard, pistol is 400 yard, military rifle is 2000 yards is a question.
गुड्डू की गन।
ठीक है, रेंज याद कर लेना। नाउ गन पाउडर्स की टाइप्स की बात करेंगे। There is a powder inside the gun, gun, gun bullets, ठीक है।
यस,
ये प्रोड्यूस करता है क्या? धुआँ। कहीं राख है, कहीं धुआँ धुआँ। तो ब्लैक गन पाउडर के अंदर what is the composition? First one is potassium nitrate, that is maximum 75, फिर चारकोल, फिर सल्फर, केसीएस।
वाह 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 वाह, ओहो,
सर आपकी यादें जुड़ी हुई केसीसी नाम के कैंपस से?
हाँ हाँ बिल्कुल, हम वहाँ पढ़ाने जाते थे।
<laughs> कुछ बच्चे बिश्केक के सुन रहे होंगे तो केसीसी नाम के कैंपस से सर की यादें जुड़ी हुई हैं, ठीक है।
यस यस, वेरी गुड कैंपस।
वहां पे क्या धुआं उठता <laughs> है ना, सर की हरकतों का धुआं उठता था वहां पे, है। पोटेशियम नाइट्रेट की बात करेंगे 75%, चारकोल 15%, सल्फर 10%। पोटेशियम नाइट्रेट 75%, चारकोल 15%, सल्फर, सल्फर 10%। ये धुआं उठाते हैं, ये धुआं उठाते हैं, ठीक है। आईएसएम वाले आगे चैट बॉक्स में देख लो।
<laughs>
Smokeless gun powder, single base, double base, triple base, very very important.
wow, Single double
Triple, <laughs> threesome and orgy.
सारे N N N.
First single base के अंदर only nitrocellulose is present, only nitrocellulose is present in single base.
वाह
Double base में nitrocellulose plus nitroglycerine, nitrocellulose plus nitroglycerine, nitrocellular nitroglycerine हो गया।
वाह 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 वाह,
तीसरे नंबर पे तीसरा ऐड हो गया nitrocellulose nitroglycerine plus nitroguanidine,
गुइनिडीन
guanidine, it is guanidine, ठीक है, गुआनिडीन, गुआनिडीन, ठीक है।
नहीं,
Nitrocellulose, nitroglycerine, nitroguanidine is in triple base. Double base में नाइट्रोसेलुलोज, नाइट्रोग्लिसरीन एंड सिंगल में ओनली नाइट्रोसेलुलोज।
यस
सेलू ग्लिसी नाइट्रो गुई गुई गुई।
यस, चलो ये नहीं पूछा।
Test done for gunpowder.
Yes,
Guys, remember the mnemonic for this is hand.
hand, क्यों गन हैंड में तो होती है ना।
Gun is always in hands. Your gun is always in your hand.
नहीं, not always, not always
Sometimes you shake, sometimes you wake, sometimes you hold and put it somewhere else.
तो gun.
All is hand and gun combination. No hands, no gun.
Yes,
Then gun will stand and your hands will not be there to hold that gun. ठीक है, तो अभी जवानी के दिन है, ज्यादा से ज्यादा हिलाते रहो, काम बनाते रहो।
चलो
तो Harrison test, number 1 is Harrison test, number 2 is atomic absorption spectroscopy, number 3 is neutron activation analysis, number five, number 4, ठीक है, ये paraffin test, now not perform these days, paraffin test, ठीक है।
absorption spectroscopy done. yes
बस ये याद कर लेना, hand is a mnemonic for gun powder, hand is a mnemonic for gun powder. Now we'll talk about the Contact shot, distance shot, close shot. तो बात करेंगे short gun short range, short gun short range, ठीक है, उनकी शॉट की रेंज क्या क्या।
हम्म।
First one is contact shot. किसी बंदे ने अपनी बंदूक ली, आपके कनपट्टी पे लगाई, यहाँ माथे पे लगाई और यहाँ पे आके आपको ठोक दिया। This is called contact shot, tightly on the skin. Guys remember this thing, stellate wound is seen, stellate wound is seen and margins are cruciate.
Yes. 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 Cruciate.
These are cruciate margin. तो देखने से ही पता चल जाएगा cruciate margins are seen, ठीक है, cruciate, stellate wound and cruciate margin, star shaped.
Yes.
Actually this is star shaped guys, remember this is actually star shaped. जब आपको कॉन्टैक्ट शॉट पड़ेगी तो stellate wound and cruciate margins are seen. अब आपने एक मीटर से कम दूर से अगर आपको किसी ने गोली मारी, less than 1 meter, guys remember you will see burns, you will see blackening, you will see blackening and you will see tattooing,
हम्म। निशान बिल्कुल।
ठीक है, बर्न देखने मिलेगा, एक मीटर से कम मारा तो बर्न्स, ब्लैकनिंग, टैटूइंग, ठीक है, ये देखने मिलेगा अलॉन्ग विद द छेद, छेद भी तो होएगा ना, with one single hole, because till now there is no dispersion.
यस। यस। Yes.
Dispersion मतलब आपने गन का फायर करा, आपका बुलेट आगे जाके पैलेट्स, पैलेट्स बिखरेंगे, अभी इतनी जल्दी नहीं बिखरते हैं, ठीक है।
यस।
आपने यहाँ से फायर करा,
<laughs> ये कैसी गाना है?
ये मेरी गन है, ये मेरी गन है, यहाँ पे आपका टारगेट था,
अच्छा तेरी गाना। गुड टारगेट।
ठीक है, यहाँ पे आपका टारगेट था, मैंने यहाँ से बुलेट फायर करा, ठीक है, ये एक मीटर से कम, दो मीटर से कम तक डिस्पर्स नहीं होगा, मतलब अब ऐसे ऐसे फैलता है बुलेट हमेशा जब भी जाता ना, पैलेट्स ऐसे ऐसे फैलते हैं, ये बुलेट का जो खाली खोखा होता है ये जाके बचता है उसको, ठीक है, रिमेंबर दिस थिंग, ठीक है।
ये कमेंट दिया है कि मैंने टाइम वेस्ट किया कहीं और से पढ़ के।
Wow, thank you so much, thank you so much for this love, ठीक है गाइस। रिमेंबर क्लोज शॉट की बात करेंगे, बर्न्स, ब्लैकनिंग, और यहाँ पे सिंगल वुंड होएगा, सिंगल होल होएगा।
यस।
नियर शॉट की बात करेंगे, ठीक
ये होल में डब्लू डाल देते हैं। <laughs> तेरे दिमाग में कितना डब्लू रहता है ना।
ठीक है।
<laughs> चल होल।
<laughs> नियर शॉट होती है एक से दो मीटर के अंदर, एक से दो मीटर के अंदर होता है near shot. Guys remember, near shot में there is, there is, there is dispersion absent, dispersion is not present. ना तो क्लोज शॉट में होएगी ना नियर शॉट में होएगी। इसमें क्या आएगा? Single hole
hmm,
with irregular margin, single hole with irregular margin. Now will come with the intermediate shot.
ये dispersion, very
ये ली जाती है दो से चार मीटर से।
यस,
इंटरमीडिएट शॉट ली जाती है दो से चार मीटर पे। यहां पे डिस्पर्शन हमारी स्टार्ट हो जाती है, पूरी नहीं हुई है, स्टार्ट हुई है। That means there is one single hole and you can see the pellets around this hole. ये पैलेट देख रहे हो आसपास, you can see pellets around. इसका मतलब अब डिस्पर्शन स्टार्ट हो गई है, तो ये दो से चार मीटर से ली गई शॉट होगी। इससे आपको रेंज पता चलती है। क्वेश्चन था एमसीआई का आपकी बात। तो central hole with stellate satellite patterns around the wound, ठीक है जी, this is called what? Intermediate shot. Next is distant shot.
वाह,
चार मीटर से ज्यादा से अब fully dispersion is seen, complete dispersion is seen, separate holes are seen.
Very very
अब कोई एक होल नहीं है उसमें, अब बड़े सारे होल्स हैं like this. You can't see a single hole, there are separate holes of pellets, separate holes of pellet. Done है, वेरी गुड। रैट होल्स भी बोलते हैं इसको, ठीक है, वेरी गुड।
यस, राइट,
एंट्री और exit, exit wound in shot बता दो। एंट्री वुंड का बता दो, बड़ा होगा कि छोटा?
हम्म,
एंट्री एंड एग्जिट वुंड का बता दो, लार्ज और small, which one is large, which one is small. Bullet जहां से घुसती है वो छोटा होता है, जहां से निकलती है वो बड़ा होता है।
वाह वाह,
पर स्टैब इंजरी में उल्टा था।
बिल्कुल,
स्टैब इंजरी में क्या था? स्टैब इंजरी में आप जहां से मारते हो inside that is big, and जहां से निकलता है exit, entry is big and, and exit is small. In entry wound, entry wound is small, absolutely correct, and exit wound is large.
इसमें उल्टा bigger, वाह, ये ये 45 इतना था, 45 कैलिबर, ये कितना फट गया बिल्कुल।
Can you see? ठीक है, this is entry wound and this is exit wound.
ये कैलिबर्स है, है ना,
ठीक है, these all are calibers. Done है। मार्जिन्स की बात करेंगे, एंट्री वुंड के margins, can anyone tell me? Entry wound के margins, can anyone tell me? Entry wound के मार्जिन्स, एंट्री वुंड के मार्जिन्स कैसे होंगे?
Margins are inverted and here margins are E E exit everted. छोटा होगा, इन्वर्टेड मार्जिन्स होंगे तो एंट्री वुंड है। एग्जिट वुंड कैसे पता चलेगा आपको? इवर्टेड मार्जिन्स, इवर्टेड।
जैसे ये, हाँ ये करके दिखा बस, ये देखो, ये देखो इसमें उंगली घुसेड़ेगा तो हाँ ये बिल्कुल आ जा, तो ये अंदर गया, हाँ दिखा जरा बच्चों को, हाँ ये अंदर गया तो देखो ये आओ देखते हैं, पास लाते हैं जरा इसे नजदीक लाइए, ये इन्वर्ट अंदर घुस गया और इधर देखो बाहर आ रहा है,
देखो मैं उंगली डालूँगी पेन डालूँगा ये, हाँ आओ, अंदर घुसा तो इन्वर्टेड है, इधर से मैंने फाड़ दी तो ये बाहर निकल गया, ये क्या है?
मजा आ रहा है,
इवर्टेड, इन्वर्टेड, इवर्टेड, है ना, इसको ना दिखाओ। ये मैंने डाला, ये मैंने डाला, मैंने डाला तो इन्वर्टेड है, जहाँ से निकाला, ये देखो, ये देखो, ये क्या है, बाहर आया, इवर्ट, क्या बात है, इन्वर्टेड, इवर्टेड, डाला निकाला अपना तो है ना।
देखो बाहर आ रहा है, वाह वाह, यही काम है।
Types of bullets, hundred percent MCQ, question number hundred, twelfth, twelfth December exam,
hundred percent question, बच्चे खुश हो गए, फाड़ के निकाल दिया।
फाड़ के निकाला,
यस,
क्या बात है। टेंडम बुलेट और पिग्गी बैंक बुलेट क्या होता है? एक के बाद एक।
मतलब मैं भी करूँगा फिर तू करेगा, अच्छा
क्या था ना, छोटे होते थे एक बालू होता था, बालू की <laughs> छेद होता था, तो पहले एक वाला सिक्का, फिर दूसरा सिक्का, फिर तीसरा सिक्का डालता था मैं उसके अंदर। तो अब मुझे समझ में आया that is टेंडम और पिग्गी बैंक।
हाँ उसी का भी डालता है, पी है एक कॉइन दो।
तो मैं हमेशा ऊपर से मैं नीचे से डाला करता था, मैं नीचे से डालने का बहुत बड़ा शौकीन था।
यस यस,
तो guys remember, one bullet follows other bullet, this is called tandem bullet और पिग्गी बैंक बुलेट। पहले एक निकली, फिर दो निकली, फिर तीन निकली, है ना, एक दो तीन ऐसे करके निकलेंगे, ठीक है। ट्रेसर बुलेट क्या होता है? ये रास्ते में अपना बताता जाता है कि मैं कहाँ गया हूँ, है ना। तो tracing the path of bullet is possible, is possible, ठीक है, ठीक है। दम दम डम डम बिगा बिगा डम डम बिगा बिगा D D D D D maximum damage.
डम डम सबसे दम भी यही लगाएगा तो फाड़ देगा, दम लगा देगा, बर्बाद कर देगा। वाह, डम डम कर दी इसने तो इसकी डम डम, हाँ इसके मतलब इतने फ्रेगमेंट होंगे कि बस और फाड़ देगा ये,
इसके कितने सारे हैं ना, ये देखो, ये देखो, ये देखो, इसके कितने सारे हैं हथियार, कितने इसके सारे।
ये तो तबाही मचा देगा।
ये तो बिल्कुल वही वाली बात होगी, अंदर हाथ डालूँगा और खोल दूँगा।
हाँ हाँ ना,
<laughs> This is dum dum bullet, maximum damage, maximum. Frangible bullet होता है पहले ही टूट जाता है, तो क्या कहता है, दिल का दरिया बह ही गया। Frangible bullet, maximum damage, oh sorry, bullet broke,
on yes.
जैसे ही फायर करा बुलेट टूट गया,
इससे क्या टॉक्सिटी पॉइजनस होती है बुलेट से, इसमें लेड पॉइजनिंग करा, बहुत गंदी मौत है।
ठीक है। ये क्या करता है, पॉइजनिंग कराता है, ठीक है।
इसमें घाव से नहीं मरता, बाद में मरता, तड़प तड़प के।
वाह, तड़प तड़प के मरता, तड़प तड़प के, तड़प तड़प के इस दिल से आह निकलती रही, ये मैं ऐसा क्या गुनाह हुआ कि ऐसा क्या गुनाह हुआ कि लुट गए, हाँ लुट गए हम तेरी मोहब्बत में।
वेरी बैड, वेरी वाह, फट गए, फट गई है ना। वाह वाह
Next bullet is ricochet bullet और डिफ्लेक्टेड बुलेट। ये क्या होता है, रास्ते में है ना किसी और चीज से टकरा के फिर अपने टारगेट को हिट करता है।
वाह वाह वाह, कहीं और भी जा सकती है ऐसा।
तो बुलेट
यस,
गेट deflected from intermediate surface.
बाउंस हो गई।
तो bullet get deflected from intermediate surface.
Yes
Now incendiary bullet, guys remember, अंदर जाते ही डरा देती, इंडरा, incendiary bullet, guys remember, bullet explodes,
yes yes yes
bullet explodes once it hits the targets, hit the target, जैसे ही टारगेट साथ टकराई फट गई।
yes yes
टम्बलिंग मूवमेंट जैसे टम्बलिंग है ना, ये क्या करती है, घूमती हुई जाती है, घूमती हुई जाती है, है ना, पाथ सेम रहता है इसका, ये घूमती हुई जाती है, घूमती हुई, ठीक है, ये घूमती हुई जाती है, ऐसे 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 जाएगी, ऐसे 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 जाएगी और बिल्कुल ऐसे अंदर चली जाएगी, ठीक है।
वेरी accurate.
उसके बाद है यॉनिंग, ये झूमती हुई जाएगी, ये झूमती हुई, झूमती हुई जाएगी, यॉनिंग मतलब बुलेट क्या करेगी, ऐसे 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 इस पैटर्न को फॉलो करेगी इसको, ठीक है। ये क्या करेगी, बुलेट ऐसे था, फिर ऐसे हो गया, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ये क्या है, टम्बलिंग मूवमेंट है, ठीक है, ठीक है। इरेगुलर फैशन में कौन जाएगा, ये वाली इरेगुलर फैशन, ठीक है। उसके बाद रोटेट करेगी and hit the target, that is called tumbling movement.
Yes,
Yawning होगी, टम्बलिंग हो गई, इंसीडरी हो गई हमारी अंदर जाते जो फट जाती थी, रिकोशेट हो गई, बीच पाथ में डिफ्लेक्ट हो जाती है अपने पाथ से, फिर फ्रेंजिबल हो गई, बिल्कुल फायर करते ही फट जाती है, दमदम हो गई, मैक्सिमम डैमेज देती है, ट्रेसर होगी जिसका पाथ ट्रेस कर सकते हो, पिगी बैंक होती है जिसके डाल एक के बाद एक चल सकती है, ठीक है।
वो गोली से चल,
उसके बाद है एक्सप्रेस बुलेट। एक्सप्रेस बुलेट के नीचे है छेद, जिसके नीचे छेद है वो तेज जाएगा, यस और नो।
वाह वाह वाह
इससे क्या होगा, वेलोसिटी बढ़ेगी, वेलोसिटी, ठीक है।
वेट कम हो गया ना इसका।
एक्सप्रेस बुलेट की क्या होगा, वेलोसिटी बढ़ेगी, and there is a hole present in the base of bullet.
वाह वाह,
Now souvenir bullet क्या होती है?
तोहफा।
तोहफा कबूल करो जापना।
Yes,
Bullet is retained in the body, bullet is retained in the body, ठीक है।
body. वाह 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 वाह।
What is Kennedy phenomena?
Yes,
लोग कनाडा जाना चाहते हैं और बाहर निकलना चाहते हैं। Entry and exit, to study about the entry and exit wound, this is Kennedy phenomena, which helps phenomena helps in study of entry and exit wound. This gives the manner of death. This is Kennedy phenomena. Now puppy, puppy rule, तो पप्पियां लेता है, कौन लेता है, ठीक है। फ्रैक्चर लाइन आपस में एक दूसरे की पप्पियां लेते हैं, तो पप्पी रूल क्या कहता है? Fracture line will touch each other and tell the sequence of bullet. Sir मैं यहां गोली मारी, यहां गोली मारी, यहां गोली, तो जितनी फ्रैक्चर लाइन होगी आपस में पप्पियां करेंगी। होठ से होठ मिला दो तो कोई बात बनेगी। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात।
वाह वाह।
एक दिन मैंने इनको शायरी सुनाई थी, कभी मैं रूठ जाऊं चैंटिंग करते करते तो मुझे मना लेना, कभी मैं रूठ जाऊं चैंटिंग कराते कराते तो मुझे मना लेना, कुछ मत कहना, तुम कुछ मत कहना, बस अपने ओठों को मेरे ओठों से लगा ले।
हम्म। और लड़के क्या करेंगे?
<laughs> लड़के नहीं, दूर रहो।
हिला देंगे।
<laughs> कार इंजरी की बात करेंगे guys, one question always comes from this.
ऐसी कौन Car चला?
<laughs> मेरी कार सुपरस्टार ढिंचक पूजा ढिंचक पूजा ढिंचक पूजा, है ना। अब देखो कार एक्सीडेंट में क्या होता है, यहां पे आ जाओ। ये मेरी ड्राइंग थोड़ी पुअर है, but what can I do.
यस
गर्दन में कार एक्सीडेंट में क्या होता है, गर्दन पीछे की तरफ जाती है, that's why extension, hyper extension of neck is seen in car accident. Because of that whiplash injury is seen. Because of hyperextension of neck in car accident, you will see whiplash injury. You will see whiplash injury.
Yes,
Done है जी, whiplash injury पता चल गई क्यों होती है, because of hyper extension. याद रखना हाइपर एक्सटेंशन की वजह से होती है, ठीक है।
तभी हेडरेस्ट चलाना जरूरी है ना।
उसके बाद मुंह पे क्या होगा, मुंह पे, मुंह पे बजेगा शीशा, शीशा बजता मुंह पे।
<laughs> यस,
That's why sparrow feet marks are seen on face. Steering से क्या होगा, स्टेयरिंग लगेगा छाती में और क्या फाड़ देगा, एओर्टा।
छाती में लगी। आयोटा।
स्टेयरिंग लगेगा छाती में, फाड़ देगा एओर्टा।
वाह वाह
सीट बेल्ट का हर बार क्वेश्चन आता है, इस बार भी आएगा। सीट बेल्ट से मेसेंट्रिक इंजरी, सीट बेल्ट ऐसे पहनी होती है हमने, ठीक है, और मेसेंट्री फटने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं, ठीक है।
प्रेशर बढ़ेगा इससे, प्रेशर बढ़ जाएगा।
स्टेयरिंग से फटेगा एओर्टा, गर्दन में हो गई हाइपर एक्सटेंशन, विप्लैश इंजरी, मुंह पे स्पैरो फीट मार्क, स्टेयरिंग से एओर्टिक टेयर हो जाएगा और सीट बेल्ट इंजरी से mesenteric. Very good, very good, very good, done है जी। नेक्स्ट इज ब्लास्ट इंजरी की बात करेंगे। Blast injury, primary blast, there is a air compression. In primary blast there is a air compression. Remember in primary, primary blasts, आप मुझे बता दो, आप टेम्पैनिक मेम्ब्रेन फटेगी या लंग्स फटेंगे? L U N G S, lung, ठीक है, लंग्स।
ये कौन सा अच्छा
अब मुझे बता दो, बता दो कौन फटेगा? Shweta Jana is giving right answer and that is tympanic membrane. Tympanic membrane पहले फटेगी लंग्स से। Very good, very good, absolutely good biscuit. Now we are talking about the secondary blast. इसमें क्या होता है? ऑब्जेक्ट हिट्स द बॉडी। सबसे पहले बम फटा, बम से निकली हवा, हवा से फटा कान, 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 जी नहीं, जी नहीं, कान, के, के से कान, है ना।
यस <laughs>
उसके बाद ये जो होता है ना, जब ऑब्जेक्ट हिट करते हैं ना बॉडी को, there are three things which we are going to see. Number one is pattern abrasion, pattern contusion and laceration. Abrasion आपने पढ़ लिया, रगड़ लग जाती है, कंटूशन आपने पढ़ लिया, एक्स्ट्रावेसेशन होती है, लैसरेशन पता चल गया, तीनों की तीनों लेयर्स चली जाती है। तो जब ऑब्जेक्ट बचते हैं ना तो तीनों चीजें हो सकती है। इसको बोलते हैं Marshall triad. This is Marshall triad, this is MCQ. What is included in Marshall exclusion का क्वेश्चन आएगा। तीन चीजें इंक्लूड होती है मार्शल ट्रायड में, क्या चीज नहीं होती। This is called Marshall triad. In the secondary blast, primary sorry tertiary blast, guys remember, एक तो क्या होता है, सबसे पहले प्राइमरी में हवा आई, फिर चीजें आई, चीजें तुमसे टकराई और कुछ ऐसी चीजें आई जिसने तुम्हें दूर फेंका। ब्लास्ट के बाद ऐसा थोड़ा होता है कि तुम वो, वो हो कि एक ही जगह खड़े मिलोगे, तुम कहीं दूर जाके गिरोगे, उठा के फेंकेगा तुम्हें बम, ठीक है। तो thrown away in the ground और वॉल, या तो जमीन पे गिरोगे या तो दीवार पे। तो मोस्ट याद रखना, most common organ injured in under water blast क्या है, जल्दी से बता दो। टिम्पैनिक मेम्ब्रेन और इंटेस्टाइन, बताओ जल्दी से।
Tympanic membrane और इंटेस्टाइन। अंडर वाटर ब्लास्ट की बात कर रहा हूं, अंडर वाटर ब्लास्ट की बात कर रहा हूं। Nandini Chandrani is giving absolutely correct answer. जब आपकी बॉडी पानी के अंदर होगी दोस्तों तो आपके कान नहीं फटेंगे, आपके इंटेस्टाइन फटेंगे।
यस,
अगर तुम हवा में हो, मतलब हवा में इन द सेंस पानी से बाहर हो, तो तुम्हारे कान फटेंगे, पानी के अंदर हो तो तुम्हारी इंटेस्टाइन फटेगी।
यस,
मार्शल ट्रायड में pattern abrasion, contusion and laceration. Now will talk about the electrical injuries. Electrical में ये बताओ, एसी ज्यादा खतरनाक है कि डीसी?
हम्म,
एसी ज्यादा खतरनाक है कि DC? Can you tell me AC more dangerous और डीसी? एसी और डीसी, एसी डीसी डीसी एसी, जल्दी से। AC, Shweta Jana is giving right answer. AC is more dangerous than DC.
पकड़ लेता है।
What is the cause of death in electrical injury?
सी,
आपको शॉक लगा, अब आपकी मौत किस वजह से होगी? Guys remember, most common is CCC cardiac arrhythmia.
Yes,
Most common cause of death in electrical injury is cardiac arrhythmia, and number 2 is respiratory failure. Number 2 is respiratory failure. Most common कोई पूछेगा इलेक्ट्रिकल इंजरी में किसकी वजह से हेल्प डेथ होती है, that is cardiac arrhythmia. Most resistant organ to the electrical injury. हमें शॉक लगा, हमारे अंदर कौन सा ऐसा स्ट्रक्चर है जो सबसे ज्यादा रेजिस्ट करेगा इस चीज को, that is bone. Then come skin. Bone और स्किन की लड़ाई में रेजिस्टेंस में बोन जीतेगा, ठीक है।
ऑब्वियसली बोन, बोन,
Now will talk about different types of burns due to electrical shock. सबसे पहला है joule burn. Guys remember, joule burn is a endogenous burn. क्या होता है? घुसता कहीं से, निकलता कहीं से, ये है जूल, ठीक है, झूलता हुआ जाता है बॉडी में, इधर से घुसा पैरों से निकल जाता है। This is endogenous burn and this is due to low voltage. Low voltage, low voltage electricity की वजह से होता है जूल बर्न। क्रोकोडाइल बर्न की बात करेंगे, क्रोकोडाइल बर्न की it is due to high voltage, it is due to high voltage and filigree is the MCQ, again it is due to lightning.
आसमान से जो बिजली तड़की आप पे गिरी, गिरने की वजह से क्या हुआ? Filigree burns. High voltage current लगा तो क्रोकोडाइल, लो वोल्टेज लगा तो जूल। लो वोल्टेज में जूल, हाई वोल्टेज में क्रोकोडाइल, और ऊपर से जो बिजली गिरी that is filigree burn, filigree burn, ठीक है। Now will talk about the different torture method. Torture कर सकते हो आप किसी को, अगर किसी के कानों पे दबा दबा के थप्पड़ रैपटे रखे तो क्या है? टेलीफोना। टेलीफोना, टेलीफोना क्यों है? क्योंकि टेलीफोन में भी हम क्या करते हैं, कान पे लगाते हैं, है ना। कई लोग तो जी पे लगा के सुनते हैं, है ना, उनको आवाज ही नहीं आती, जितना मर्जी बोल लो।
यस
यहाँ टेलीफोना, बीटिंग ईयर्स, बीटिंग ईयर्स, ठीक है। उसके बाद है फालांगा, फलाना ढिंका, बस्टिनाडो, बीटिंग सोल्स।
फीट पे मार।
टेलीफोना कान बजा दिए, फालांगा बस्टिनाडो पैर बजा दिए, टल टला टल टल टला टल टल टला टल टल, टाड़ा ला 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 ला। Dry submarine, plastic bag on face.
yes
Guys remember, plastic bag से मुंह ढक दिया तो ये क्या है? Dry submarine.
Yes
Wet submarine में क्या होता है? Head is under the water.
वाह वाह वाह।
बार बार मुंह डाला निकाला डाला निकाला डाला निकाला डाला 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 डाला, ठीक है।
यस निकाला
पैरट प्रीच क्या होती है? पैरट्स प्रीच, इसमें आपने देखा है मुर्गे को कैसे टांगा जाता है, ऐसे दो लकड़ियों के बीच में, है ना,
टांग से ऐसे कौन था वो बना ऐसे नहीं देखा मैंने
है ना। तो ऐसे अगर किसी को एक लकड़ी पे पैर और हाथ बांध के टांगा हो, this is called parrots preach. Saw horse पता क्या होता है? ऐसे ही एक आदमी को ताबूत पे ट्रायंगुलर से पे बिठाया जाता है, टांगे एक यहां एक वहां, और टांगों पे लटका दिया जाता है वेट, तो बीच में जो आदमी की जी होती है ना वो फट जाती है,
वाह लैसरेशन
ठीक है। तो सौ हॉर्स में क्या होता है? घोड़ा, घोड़ा एनएलसी वाले बैठे हैं क्या? घोड़ा बताओगे कितने इंच का था? कोई एनएलसी वाला है क्या इसमें? घोड़ा बता देगा कितने इंच का था? लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, दौड़ा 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 दुम उठा के दौड़ा, ना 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 ना, घोड़ा क्या है? घोड़ा। ब्लैक स्लेव कालिदास महाराज की जय। Insertion of hot इंसर्शन, अंकित चाहर ने आंसर दे दिया है, insertion of hot metal into the anus, into the anus of victim. Victim के एनस में अगर डाल दिया तो वेरी गुड, वेरी गुड, ठीक है। उसके बाद है प्लांटॉन। प्लांट देखो खड़े रहते, दिन रात खड़े रहते हैं, ठीक है। तो प्लांटों में क्या, प्रोलॉन्ग स्टैंडिंग, प्रोलॉन्ग स्टैंडिंग, खड़ा रखो उसको, है ना। अब ये बता दो, अगर आपका औजार चार घंटे से ज्यादा खड़ा रहता है तो कौन सी बीमारी होती है? कैन यू टेल मी? अगर आपका औजार चार घंटे से ज्यादा खड़ा रह जाता है तो कौन सी बीमारी होती है? चैट बॉक्स में लिख दो जल्दी से। घोटना, घोटना क्या होता है? ठुल्ले करते हैं पुलिस वाले, क्या करते हैं, डंडा लेते हैं और तुम्हारे पैरों पे, टांगों पे रगड़ते हैं। That is called rolling
yes,
a heavy wooden log over the leg. Priapism, क्या बात है, पिया पिया ओ पिया पिया, ठीक है।
यस,
So this is all for today's class. The next we are going to take death, thapnolo-, uh, sorry, thanatology, and also your favorite topic, that is sexual perversions, everything, offenses, and I will show you live sexual objects in next session.
offences. क्या डिल्डो दिखाएगा? डिल्डो दिखाएगा।
I, I hope you enjoyed today's session. Can we get, can, can we know that everything was fine from our sides? ठीक है, सब ठीक रहा।
एनी सजेशंस?
Any suggestion you want to give? ठीक है, जल्दी से बता दो, जल्दी से। So we are going to say good night because we are having offline chanting session now. We promise you guys offline chanting sessions in Gautam Nagar. So now we are going to take offline chanting sessions for another 2 hours. तो शेड्यूल देख लो भाई, बढ़िया, ठीक है। एक छोटी सी कोशिश है, लोग सोचते हैं कि पता नहीं कितना बड़ा तीर मार दिया है, पर यार छोटी सी दुनिया है, छोटी सी जिंदगी है, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका आने के लिए। हमें उम्मीद है कि हम आपकी उम्मीदों पे खरे उतर रहे हैं। जो जो वादा करा था पूरा हो रहा है, ठीक है। दो और तीन को we are coming to Jaipur.
Me and Dr Ashish coming to Jaipur on third and two and third of second and third of October for 2 days free offline chanting and revision. Soon we'll be giving you all the details. You guys can register with us. ठीक है, thank you so much, thank you so much. FMT देखो 2 घंटे अभी पढ़ी है, 2 से 3 घंटे और पढ़नी है पूरी FMT. We can guarantee you कि 10 क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन, 5 घंटे बोले थे, 5 आवर्स, आज 2 घंटे हो गए, 3 घंटे और पढ़ाएँगे।
फाइव आवर्स बोला ना, आज दो घंटे हो गए।
5 घंटे के अंदर पूरी FMT के 10, मतलब 5 घंटे पढ़ के 10 नंबर आ जाएँगे आपको। और क्लास में याद कराने की जिम्मेवारी हमारी, चाहे हमें कितना ही गंदा बोलना पड़े। ठीक है, डन है। Thank you so much, thank you so much. We'll disclose all the subjects which we are going to take in Jaipur, and from like from दो तीन दिन हो गए, from 2-3 days we are taking continuously offline free chanting session in Gautam Nagar. You all are welcome in NLC. And from 15th we are going to start rapid revision with chanting, everything proper. Faculties will be coming, and after faculties Dr Ashish and me would be doing chanting session, image based sessions. Dr. Sara is also there with full NLC team till examination. So we are always there for you. For any queries, just feel free to talk. This is my number. This is my Instagram. Dr Ashish is also having Instagram. Please do follow us. बड़े ही सिंपल से लोग हैं हम, बहुत जल्दी अप्रोच कर सकते हो तुम हमें, हर टाइम अवेलेबल रहते हैं, गौतम नगर तो घूमते मिल ही जाते हैं। So we are going for the offline chanting session. If you want to come, who all are in Gautam Nagar and now listening to this session, you can also come. ठीक है, already 19 subject chanting videos there on YouTube, which is available from last session also. ठीक है, so now we'll say goodbye. Dasvidania, take care. Spaka Nochi, we'll see you tomorrow. Bye bye.
कर दे बंद।
Yes. Ahmedabad also we are coming. Yes, Ahmedabad also we are coming. ठीक है, Ahmedabad, Hyderabad, Jaipur and one more place in South will come. 4 places before 12th. We'll see you face to face also. See you. Bye bye.